हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 10th biology के चैप्टर life processes के दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को एक साथ डिस्कस करने जा रही हैं। कौन से हैं वो दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स? तो पहला होगा blood clotting एंड दूसरा होगा लिम्फेटिक सिस्टम। यस, आज के इस सेशन में हम बात करेंगे blood clotting के ऊपर और बात करेंगे लिम्फेटिक सिस्टम की भी। सो I hope कि इस सेशन का जो टारगेट है वो आप लोगों को एकदम क्लियर है। तो अब एक काम करते हैं, फटाफट से इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सभी तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हमें बात करनी है blood clotting की एंड लिम्फेटिक सिस्टम की। ओके, तो आज के इस सेशन की कहानी हम शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं blood clotting की, यानी कि आज के इस सेशन में हम सबसे पहले पढ़ेंगे blood clotting. ठीक है, तो अब सुनो। हुआ ये कि एक लड़का था जिसका नाम था छगनलाल। छगनलाल खेल रहा था और खेलते खेलते गिर गया। जब वो गिरा तो उसके एक घुटने पर, एक नी पर चोट लग गई, कुछ इस तरह से। फिर उस चोट से खून निकलना शुरू हो गया, खून बहना शुरू हो गया। तो जैसे ही मैंने देखा कि छगनलाल के घुटने पर चोट लगी है और उस चोट से खून बह रहा है, तो मैंने बोला कि अरे छगनलाल, तुमको तो ब्लीडिंग हो रही है। तो ये जो साइट ऑफ इंजरी है, ये जो साइट ऑफ इंजरी है, साइट ऑफ इंजरी का मतलब क्या है? एक ऐसी जगह जहां पर चोट लगी हो, है ना, एक ऐसी जगह जहां पर चोट लगी हो उसको हम बोलते हैं साइट ऑफ इंजरी। ठीक, तो इस साइट ऑफ इंजरी के अंदर घुस करके देखते हैं कि एग्जैक्टली अंदर क्या सीन है। मेरी बात समझ में आई ना कि एक लड़का था जिसका नाम था छगनलाल। छगनलाल खेल रहा था और खेलते खेलते वो गिर गया। जब वो गिरा तो उसके एक घुटने पर, नी पर कुछ इस तरीके से चोट लग गई।
जब चोट लगी तो चोट से खून बहना शुरू हो गया, जिसको मैंने बोला कि अरे छगनलाल तुमको तो ब्लीडिंग हो रही है। ठीक, तो ये जो अब साइट ऑफ इंजरी है, एक ऐसी जगह जहां पर छगनलाल को चोट लगी है, तो इस साइट ऑफ इंजरी के अंदर घुस करके देखते हैं कि एग्जैक्टली अंदर क्या सीन है। ठीक है, चलो डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। तो ये क्या है? ये है साइट ऑफ इंजरी। ये क्या है? साइट ऑफ इंजरी, मतलब कि ये वो जगह है जहां पर छगनलाल को चोट लगी है, अच्छे से लगी है। अब इस जगह पर कुछ टिश्यूज होंगे, चलो बना लेते हैं। इस जगह पर कुछ टिश्यूज होंगे। टिश्यूज में आपको क्या मिलेंगे? सेल्स। तो एक काम करते हैं, टिश्यूज के सेल्स भी बना ही लेते हैं, कुछ इस तरीके से। ठीक, तो जिस समय छगनलाल को चोट लगी होगी तो हो सकता है कि उस समय यहाँ पर जो टिश्यूज हैं इनमें से कुछ टिश्यूज डैमेज हो गए हों। ये समझ में आ रहा है कि नहीं? ये क्या है? साइट ऑफ इंजरी है, एक ऐसी जगह है जहां पर छगनलाल को चोट लगी है। तो इस जगह पर कुछ टिश्यूज होंगे, टिश्यूज के अंदर कुछ सेल्स होंगे। तो जिस समय छगनलाल को चोट लगी, जिस समय छगनलाल को चोट लगी उस समय यहाँ पर जो टिश्यूज हैं इतने सारे, हो सकता है कि इनमें से कुछ टिश्यूज डैमेज हो गए हों चोट लगने से डैमेज हो गए हों। तो मानो कि ये वाला टिश्यू डैमेज हो गया, ये वाला टिश्यू डैमेज हो गया, ये वाला भी टिश्यू डैमेज हो गया। ओके, अब इसी जगह पर जहां पर छगनलाल को चोट लगी है, इसी जगह पर ब्लड कैपिलरीज भी हैं। कौन है? Blood capillaries. और जाहिर सी बात है, ब्लड कैपिलरीज में कौन फ्लो होगा? आप ही बता दो। ब्लड कैपिलरीज में ब्लड ही तो फ्लो होगा ना, च्यवनप्राश या रूह अफ़ज़ा तो फ्लो नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ब्लड कैपिलरीज में ब्लड फ्लो हो रहा है, ठीक है, ब्लड कैपिलरीज में ब्लड फ्लो हो रहा है। अब देखो हुआ क्या, जिस समय छगनलाल को चोट लगी होगी उस समय इनमें से जो ये वाली कैपिलरी है, इनमें से जो ये वाली कैपिलरी है, ब्लड कैपिलरी, ये डैमेज हो गई, ठीक है। जैसे कि इतने सारे टिश्यूज में से कुछ टिश्यूज डैमेज हुए हैं, वैसे ही साइट ऑफ इंजरी पर जो मैंने चार ब्लड कैपिलरीज बनाई हैं, इन चार ब्लड कैपिलरीज में से ये वाली जो कैपिलरी है, ये वाली जो ब्लड कैपिलरी है, ये डैमेज हो गई होगी। अब आप बोलोगे कि मैम ब्लड कैपिलरी कैसे डैमेज हो गई होगी? तो ब्लड कैपिलरी की ये जो दीवार है, है ना, ब्लड कैपिलरी की जो वॉल है, ब्लड कैपिलरी की जो वॉल है, दीवार है, वो यहां से फट गई होगी, ठीक है। ये क्या है? ब्लड कैपिलरी जो कि डैमेज हो गई है। ये क्या है? ब्लड कैपिलरी है जिसमें कि ब्लड फ्लो हो रहा है और ये डैमेज हो गई है। कब डैमेज हुई है? तो जब छगन को चोट लगी है इस जगह पर, ठीक है ना। अरे यही चोट लगी होगी तभी तो यहाँ के कुछ टिश्यूज़ डैमेज हो रहे हैं, ब्लड कैपिलरी जो है ना डैमेज हो रही है। ऐसा थोड़ी है कि चोट कहीं और लगी है और कहीं और के टिश्यूज़ और कहीं और के जो है ना टिश्यूज़ और कैपिलरी डैमेज हो रहे हैं, ऐसा नहीं होता। <laughs> दिमाग लगाओ ना, अगर घुटने में चोट लगी है तो घुटने के ही तो टिश्यूज़ डैमेज होंगे, घुटने में ही तो जो ब्लड कैपिलरीज हैं वो डैमेज होंगी। ऐसा तो नहीं होगा कि चोट लगी है घुटने में और जो है ना हाथ के टिश्यूज़ और हाथ की जो है ना ब्लड कैपिलरीज डैमेज हो रही हैं, ऐसा तो नहीं होता है ना। तो ये वही तो जगह है जहाँ पर छगनलाल को चोट लगी है, ये साइट ऑफ इंजरी है। तो जब छगनलाल को चोट लगी होगी तो यहाँ पर जो इतने सारे टिश्यूज़ प्रेजेंट हैं उनमें से कुछ टिश्यूज़ डैमेज हो गए होंगे, जैसे कि ये वाला हुआ है, ये वाला हुआ है, ये वाला हुआ है। इसी जगह पर कुछ ब्लड कैपिलरीज भी थी जिनमें ब्लड फ्लो हो रहा था, और जब चोट लगी तो चोट लगने से इन चार में से जो ये वाली ब्लड कैपिलरी है, ब्लड कैपिलरी ये डैमेज हो गई। कैसे डैमेज हो गई? तो इस ब्लड कैपिलरी की जो वॉल है, ब्लड कैपिलरी की जो दीवार है, वो यहाँ से फट गई। अब क्या होगा? एक पाइप है जिसमें कि पानी बह रहा है, एक पाइप है जिसमें कि पानी फ्लो हो रहा है। तो अगर उस पाइप की दीवार में या वॉल में अगर मैं एक छोटा सा छेद कर दूं तो क्या होगा? उस छोटे से छेद से पानी पाइप के बाहर आने लगेगा। होता है कि नहीं होता? कई बार हमारे घरों में भी जो है ना ऐसे लंबे लंबे पाइप होते हैं पौधों में पानी डालने के लिए, है ना। तो पाइप की दीवार में, पाइप की वॉल में अगर ज़रा सा भी एक छोटा सा छेद हो जाता है तो जैसे ही पाइप से पानी हम फ्लो करवाते हैं तो वो पानी उस छोटे से छेद से बाहर आने लग जाता है, पाइप के बाहर आने लग जाता है। तो ज़रा सोचो कि एक ब्लड कैपिलरी, एक पतली सी नाजुक सी ब्लड कैपिलरी जिसकी दीवार यहाँ से फट गई है, जिसकी दीवार यहाँ से फट गई है, तो जब दीवार यहाँ से फटेगी तो क्या होगा? इस कैपिलरी के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा होगा ना, वो अब बाहर आने लग जाएगा। आई बात समझ में? अच्छा खासा कैपिलरीज के अंदर ब्लड फ्लो हो रहा था, कोई दिक्कत की बात नहीं थी, लेकिन जब चोट लगी तो ये वाली कैपिलरी डैमेज हो गई। कैसे डैमेज हो गई? तो इस कैपिलरी की जो वॉल है, जो दीवार है, वो यहाँ से फट गई। तो जैसे ही फटी, कैपिलरी के अंदर का जो ब्लड है अब वो बाहर आने लग गया। कैपिलरी के अंदर का जो ब्लड है अब वो बाहर आने लग गया, बाहर आने लग गया, बाहर आने लग गया। अल्टीमेटली क्या होगा? ये हमारी स्किन को क्रॉस कर जाएगा, मतलब हमारी नहीं, छगन लाल है ना, ये जो ब्लड है, ये ब्लड छगनलाल की स्किन को ऐसे क्रॉस कर जाएगा। ये क्या है? ये छगनलाल की स्किन है। आप बोलोगे कि मैम छगनलाल की स्किन इतनी मोटी? हाँ इतनी मोटी, तो क्या दिक्कत है? तो जैसे ही ये कैपिलरी की वॉल फटेगी, ठीक है, मतलब यहाँ से फटेगी, कैपिलरी के अंदर का जो ब्लड है वो बाहर आने लगेगा, आने लगेगा, आने लगेगा। अल्टीमेटली ये ब्लड छगनलाल की स्किन को क्रॉस कर जाएगा और फिर स्किन के बाहर आ जाएगा। तो हम बोलेंगे कि अरे भाई स्किन के ऊपर अगर ब्लड आ जाएगा तो हम तो यही बोलेंगे ना कि चोट लग गई है, ब्लीडिंग हो रही है, खून निकल रहा है। तो ऐसे ही होता है कि कैपिलरी की दीवार जैसे ही यहाँ से फटती है, ब्लड जो है बाहर आने लगता है। ये जो ब्लड है वो छगनलाल की जो स्किन है उसको क्रॉस कर लेता है और स्किन के बाहर आने लगता है। तो जैसे ही स्किन के बाहर या स्किन के ऊपर ब्लड आता है तो हम बोलते हैं कि ब्लीडिंग हो रही है। तो कुल मिलाकर के ब्लीडिंग जो है शुरू हो गई है, ब्लीडिंग शुरू हो गई है। अब मुद्दा ये है कि इस ब्लीडिंग को रोकना तो ज़रूरी है, वरना मतलब मुश्किल हो जाएगी, मुसीबत हो जाएगी। ऐसे तो ब्लड लॉस होता ही जाएगा, होता ही जाएगा। अब वो तो फिर भी ठीक है कि यहाँ पर मैंने एक ही ब्लड कैपिलरी को डैमेज किया है। कभी कभी चोट ज़्यादा लग जाती है जिसके कारण बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज जो है ना वो डैमेज हो जाती हैं। तो जब बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज डैमेज होती हैं, कैपिलरीज की दीवारें फट जाती हैं, ब्लड जो है बाहर आने लगता है, तो बहुत ज़्यादा ही ब्लीडिंग होने लगती है। तो चाहे ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो, चाहे ब्लीडिंग कम हो, हो तो रही है ना। और इस ब्लीडिंग से हो क्या रहा है, डेफिनेटली ब्लड लॉस तो होगा, है ना। तो इस ब्लीडिंग को हमें रोकना पड़ेगा, इस ब्लीडिंग को हमें रोकना पड़ेगा। अब सवाल ये है कि मैम कैसे रोकेंगे? क्या टेप लगा देंगे क्या यहाँ पर, ब्लीडिंग रुक जाएगी अपने आप? नहीं, वो ऊपर हम पट्टी वट्टी करते हैं वो बात अलग है, फर्स्ट एड हम वगैरह हम करते हैं वो बात अलग है, उसकी मैं बात नहीं कर रही हूँ। बॉडी के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर खुद ही एक ऐसा सिस्टम होता है जिससे कि नेचुरली ब्लीडिंग रुकती है। आई मेरी बात समझ में? चाहे ब्लीडिंग कम हो रही हो, चाहे ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही हो, ब्लीडिंग से अल्टीमेटली ब्लड लॉस तो होता ही है ना, तो ये अच्छी बात तो है नहीं। तो कुछ ना कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा कि भाई ये एक्सेसिव ब्लड लॉस ना हो, ब्लीडिंग रुक जाए। तो ब्लीडिंग रोकने के लिए हमारे बॉडी के अंदर एक सिस्टम होता है, एक बेसिकली आप बोल सकते हो कि सिस्टम में प्रोसेस होती है। तो हमारे बॉडी के अंदर एक प्रोसेस चलती है और उस प्रोसेस से ब्लीडिंग जो है रुकती है। वो एक नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है, वो एक नेचुरल प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि हमें जो है ना बटन ऑन करना पड़ता है तब जाकर के वो प्रोसेस चलेगी ना। जैसे ही बॉडी को पता चलता है कि अरे चोट लग गई है एक जगह पर और जो है ना वहाँ से खून बह रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, अपने आप वो जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाती है, अपने आप वो प्रोसेस हमारे बॉडी के अंदर शुरू हो जाती है और उस प्रोसेस से अल्टीमेटली होता क्या है कि ब्लीडिंग रुक जाती है, खून बहना बंद हो जाता है। और उसी प्रोसेस को, उसी नेचुरल प्रोसेस को जिससे कि ब्लीडिंग बंद होने वाली है अल्टीमेटली, उसी नेचुरल प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Blood clotting. क्या बोलते हैं? Blood clotting. तो अब हमें उस नेचुरल प्रोसेस blood clotting को समझना है, बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। इसके लिए चलो हम बात करते हैं उस ब्लड कैपिलरी की। भाई blood clotting समझना है ना, तो blood clotting को समझने के लिए blood clotting क्या है, अब आपको बेसिक तो समझ में आया होगा ना कि blood clotting बेसिकली एक नेचुरल प्रोसेस है जिससे कि ब्लीडिंग रुकती है हमारी बॉडी में, ताकि एक्सेसिव ब्लड लॉस ना हो। तो blood clotting को समझने के लिए हम बात करते हैं किसकी? ब्लड कैपिलरी की। हम बात करते हैं ब्लड कैपिलरी की। कौन सी ब्लड कैपिलरी? कौन सी ब्लड कैपिलरी? वो ब्लड कैपिलरी जो कि चोट लगने पर डैमेज हुई थी। भाई देखो सीधी सी बात है, क्या बताया था मैंने आपको कि ये क्या है, साइट ऑफ इंजरी है। यहीं पर जो है छगनलाल को चोट लगी है, तो इस साइट ऑफ इंजरी पर मैंने जो है 4 ब्लड कैपिलरीज बनाई थी। 4 में से केवल ये वाली जो थी, 4 में से जो केवल ये वाली थी ये डैमेज हुई थी। इन तीनों पर तो कोई फर्क पड़ा नहीं था, तो इन तीनों पर जब कोई फर्क पड़ा ही नहीं तो हम इनको पढ़ें क्यों? जो ब्लड कैपिलरी डैमेज हुई है उसकी बात करते हैं, जिसकी दीवार फटी, जिसकी वॉल फटी है यहाँ से, उस कैपिलरी की हम बात करते हैं, क्योंकि हमें क्या समझना है, हमें blood clotting समझना है। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि हम कर क्या रहे हैं। अरे हम कर क्या रहे हैं, हम समझ रहे हैं blood clotting, ठीक है। तो ये क्या है, ये ब्लड कैपिलरी है, है ना। ये क्या है, ये है ब्लड कैपिलरी। कौन सी वाली? जो डैमेज हुई थी चोट लगने पर। तो ऊपर मैं यहाँ पर अच्छे से लिख देती हूँ कि ये है डैमेज्ड ब्लड कैपिलरी, ठीक। अब देखो, आप बोलोगे कि मैम यहाँ पर आपने इसको कंप्लीट क्यों नहीं किया, अच्छी खासी आप ब्लड कैपिलरी बना रही थी, ब्लड कैपिलरी की दीवार बना रही थी, ये दीवार को आपने ऐसे क्यों छोड़ दिया, ये पैच पैच क्यों छोड़ दिया आपने? अरे ये वही जगह है जहाँ से दीवार फटी है। बताया था ना मैंने कि ये डैमेज, अरे ये डैमेज्ड ब्लड कैपिलरी है भाई, ये वो ब्लड कैपिलरी है जो कि डैमेज हो चुकी है जब छगनलाल को चोट लगी होगी। तो इस कैपिलरी की जो दीवार है वो यहाँ से फटी हुई, जो दीवार है ना वो यहाँ से फटी हुई है।
और क्योंकि दीवार वॉल यहाँ से फटी हुई है, इसीलिए यहाँ से क्या हो रहा है, ब्लड बाहर आ रहा है। क्या हो रहा है? ब्लड बाहर आ रहा है। तो कुछ ना कुछ करके, कुछ ना कुछ करके जो फटी हुई दीवार है ना, इसको हमें क्या बोलेंगे, इसको हमें रिपेयर करना होगा, इसे हमें ठीक करना होगा, है ना। जड़ क्या है, रूट क्या है, मतलब रूट कॉज क्या है ब्लीडिंग का? रूट कॉज ब्लीडिंग का ये है कि ब्लड कैपिलरी की जो वॉल है ये फट गई है, इसीलिए उसको हम क्या बोल रहे हैं कि भाई कैपिलरी डैमेज हो गई है। अगर दीवार ना फटी होती तो, वॉल अगर ना फटी होती तो ब्लड बाहर ही नहीं आता। हम बोलते ही नहीं कि जो ब्लड कैपिलरी है वो डैमेज हो गई है, हम बोलते कि ठीक है, ब्लड अगर बाहर नहीं आता, कैपिलरी में ही फ्लो होता रहता तो ब्लीडिंग भी नहीं होती। और बहुत सारे केसेस में ऐसा होता ही है। देखो जब बच्चा ना छोटा होता है, चलना सीखता है धीरे धीरे, तो वो तो दिन में 100 बार गिरता है, लेकिन ऐसा तो नहीं कि 100 बार गिर रहा है तो 100 के 100 बार जो है ना उसको चोट लग रही है, खून बह रहा हो, ऐसा नहीं होता। बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम चलते जाते चलते जाते हैं, बीच में जो धड़ाप से रुक जाते हैं, मतलब गिर जाते हैं, है ना, और गिर तो जाते हैं लेकिन खून नहीं निकलता है, ठीक। लेकिन यहाँ पर जो छगन लाल है वो इतना ज़्यादा ज़ोर से गिरा कि जो साइट ऑफ इंजरी है, जिस जगह पर उसको चोट लगी, वहाँ की जो कैपिलरी है वो डैमेज हो गई है। और ऐसी डैमेज हुई कि उसकी जो वॉल है कैपिलरी की, ब्लड कैपिलरी की जो वॉल है वो यहाँ से फट गई है, जिससे कि कैपिलरी के अंदर का जो ब्लड है, कैपिलरी की वॉल फटी तो फटी, उससे हुआ क्या, कैपिलरी के अंदर जो ब्लड है ना वो इस जगह से बाहर आ रहा है। तो हमें कुछ ना कुछ करके तो इस जगह को ठीक करना है। क्या करेंगे? क्या हम क्या बोलते हैं, कोई टेप लगा देंगे क्या यहाँ पर, एमसील डाल देंगे क्या? नहीं, हमारी बॉडी है ना, बॉडी अपने आप काम करती है। कैसे? देखो अब क्योंकि ये ब्लड कैपिलरी है, ब्लड कैपिलरी में ब्लड फ्लो होता है, च्यवनप्राश नहीं होता, रूह अफ़ज़ा फ्लो नहीं होता, कैपिलरी के अंदर ब्लड ही फ्लो होता है। तो ब्लड में क्या होता है, पढ़ाया हुआ है मैंने, ब्लड में प्लाज्मा होता है, है ना, प्लाज्मा में प्रोटीन्स होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन्स। मैंने आपको बताया था कि भले अपना नाम भूल जाना, जो प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं उनके नाम मत भूलना, है ना। फिर इसके अलावा ब्लड सेल्स भी तो होते हैं, ब्लड सेल्स भी तो होते हैं। कौन कौन से? RBCs, WBCs and platelets. बताया था ना कि नहीं बताया था? तो ब्लड में आप बोल सकते हो कि दो कंपोनेंट्स हैं, एक उसका प्लाज्मा है, दूसरे जो है ना ब्लड कॉर्पसल्स हैं जिन्हें हम फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी बोलते हैं। इनमें तीन तरह के सेल्स आते हैं, WBCs, RBCs, platelets. Plasma में हमें आज किसका काम पड़ेगा?
प्लाज्मा प्रोटीन्स का। वैसे तो प्लाज्मा में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना, 90 से लेकर के 92% पानी होता है, लेकिन उसकी हमें अभी बात नहीं करनी है। आज हमें काम पड़ेगा किसका? प्लाज्मा प्रोटीन्स का। प्लाज्मा प्रोटीन्स में भी किसका? फिब्रिनोजन का, ठीक है ना। प्लाज्मा प्रोटीन में भी प्लाज्मा प्रोटीन्स तो तीन होते हैं, उन तीनों में से हमें आज काम पड़ेगा फिब्रिनोजन का। किसका? फिब्रिनोजन का। फिब्रिनोजन का कैसे बताती हूँ मैं। एक्चुअली यही है जो कि ब्लड क्लॉट करने वाला है, ठीक है। चलो, हाँ, तो हुआ क्या कि जिस समय ब्लड कैपिलरी डैमेज होती है उसकी दीवार जो है ना, मतलब जिस समय ब्लड कैपिलरी डैमेज होती है उसकी दीवार फटती है, ब्लड कैपिलरी के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा होता है, ब्लड में जो ब्लड सेल्स होते हैं वो भी डैमेज हो जाते हैं। बहुत सोचो ना, बहुत ज़ोर से जो है ना छगन गिरा है, तो जो साइट ऑफ इंजरी है, जहाँ पर उसको चोट लगी है, वहाँ पर जो ये वाली कैपिलरी है, ब्लड कैपिलरी, ये डैमेज हो गई, इसकी दीवार फट गई। इस कैपिलरी के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा था, इस कैपिलरी के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा था, ब्लड के जो सेल्स थे वो तक जो है ना डैमेज हो जाते हैं। सपोज आरबीसीज डैमेज हो गई हैं, है ना, आरबीसीज जो है ना ऐसे डैमेज हो गई हैं, ऐसे साइड में दिखा देती हूँ, ऐसे जो है ना आरबीसीज डैमेज हो गई हैं, थोड़े नीचे दिखाती हूँ, यहाँ पर ऐसे आरबीसीज जो हैं वो डैमेज हो गई हैं। जो प्लेटलेट्स हैं वो भी डैमेज हो गए हैं, फट गए हैं, रप्चर हो गए हैं। तो जब ब्लड कैपिलरी डैमेज होती है, जब उसकी दीवार फट जाती है, वॉल फट जाती है, उस समय कैपिलरी के अंदर जो ब्लड होता है, कैपिलरी के अंदर जो ब्लड होता है, ब्लड के जो सेल्स होते हैं वो तक डैमेज हो जाते हैं। ये देखो, ये क्या है? ये सारे डैमेज्ड आरबीसीज हैं। ये क्या है? डैमेज्ड आरबीसीज हैं, ठीक। प्लेटलेट्स भी डैमेज हो जाते हैं, प्लेटलेट्स भी डैमेज हो जाते हैं। बना देती हूँ, ये क्या है? ये है डैमेज्ड प्लेटलेट्स। अब ये जो डैमेज्ड प्लेटलेट्स हैं ये ना फट जाते हैं, ये रप्चर हो जाते हैं, और रप्चर्ड प्लेटलेट्स से रिलीज होता है क्या? एक बहुत ही बढ़िया सी चीज। प्लेटलेट्स भी डैमेज हो गए हैं, प्लेटलेट्स जो हैं अब रप्चर हो जाएंगे। तो ये जो रप्चर्ड प्लेटलेट्स हैं प्लेटलेट्स हैं, ये जो रप्चर्ड प्लेटलेट्स हैं, इनसे निकलता है क्या पता है? थ्रोम्बोप्लास्टिन। क्या निकलता है? थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन। ये थ्रोम्बोप्लास्टिन, ये सब हो कहाँ रहा है? ये कैपिलरी के अंदर ही हो रहा है। किसी भी तरीके से इस कैपिलरी की दीवार को ठीक करना है ना, तभी तो ब्लीडिंग बंद होगी। तो blood clotting जो है ना हमें करवानी है, मतलब हमें नहीं करवानी है, blood clotting होनी है। ये हम पढ़ क्या रहे हैं? ये सारी हम blood clotting ही पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो बेसिकली blood clotting में होता क्या है, क्लॉट बन जाता है और ये क्लॉट आकर के इस जगह को सील कर देता है। एमसील नहीं लगाएंगे, टेप नहीं लगाएंगे, कुछ नहीं करेंगे, अपने आप बॉडी में नेचुरल प्रोसेस होती है ब्लीडिंग को रोकने की, जिसको हम बोलते हैं blood clotting. Blood clotting में क्लॉट बनता है और ये क्लॉट क्या करता है, इस जगह को आकर के सील कर देता है ताकि ब्लड ना बहे कैपिलरी का। तो बेसिकली क्या हुआ, रप्चर्ड प्लेटलेट्स जो हैं उनसे रिलीज होता है, उनसे रिलीज होता है क्या, थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम आयंस के साथ, थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम आयंस के साथ जुड़ करके क्या बना लेता है, थ्रोम्बोकाइनेज। क्या बना लेता है, थ्रोम्बोकाइनेज। अब ये जो थ्रोम्बोकाइनेज है ये पता है क्या करता है, कौन सा कलर लें, चलो ये लेते हैं। एक होता है प्रोथ्रोम्बिन, एक क्या होता है, प्रोथ्रोम्बिन। ये प्रोथ्रोम्बिन क्या है, ये प्रोथ्रोम्बिन बेसिकली एक क्लॉटिंग फैक्टर है। ये क्या है, एक क्लॉटिंग फैक्टर है। देखो हमारे बॉडी में ना बहुत सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं, मतलब वो फैक्टर्स जो कि ब्लड की क्लॉटिंग करने में मदद करते हैं, क्लॉट बनाने में मदद करते हैं। माना कि हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में बहुत सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, लेकिन वो सारे के सारे इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। क्यों? मैंने आपको बताया था कि बॉडी में लगातार ब्लड फ्लो होता रहता है। क्यों? क्योंकि ब्लड के लगातार फ्लो होने की बॉडी में ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है। बॉडी में लगातार ब्लड फ्लो होता रहता है क्योंकि उस चीज़ की बॉडी में रिक्वायरमेंट है कि जो ब्लड है वो लगातार बहता रहे, बहता रहे। अब सपोज यहाँ के एक सेल को चाहिए है ऑक्सीजन, यहाँ के एक सेल को चाहिए है ऑक्सीजन। अब ब्लड जो है यहाँ से आना शुरू हुआ, लेकिन क्या हुआ, यहाँ पर आकर के ब्लड क्लॉट कर गया। अब जो ब्लड है वो आगे ही नहीं बढ़ पाया। सेल बोल रहा है कि ब्लड जल्दी आओ, मुझे ऑक्सीजन दो। ब्लड बोल रहा है कि मैं आना चाहता हूँ लेकिन यहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग हो गई, मैं आ नहीं पा रहा हूँ। तो क्या होगा, blood clotting के कारण जो ब्लड है वो टाइम पे पहुँच नहीं पाएगा और ये जो सेल है यहाँ का ये बिना ऑक्सीजन के मर जाएगा। तो ऐसे तो बेवजह जो है ना बॉडी में क्लॉट अगर होते गए, क्योंकि ब्लड में क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं, ब्लड में क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। तो अगर ब्लड के ये सारे के सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स एक्टिव स्टेज में आ जाएं तो क्या होगा? ब्लड जो है वो तो क्लॉट होता रहेगा, होता रहेगा। तो ये चीज़ सही नहीं है ना। माना कि ब्लड में क्लॉटिंग फैक्टर्स होना ज़रूरी है, लेकिन ब्लड में जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं वो इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं, ताकि बेवजह हर कभी जो है ना ब्लड क्लॉट ना कर जाए। जब ब्लड को क्लॉट करने की बारी आएगी, जब ब्लड क्लॉटिंग हमें चाहिए रहेगी, जब खून बह रहा होगा, ब्लीडिंग रोकनी होगी, ब्लड क्लॉट चाहिए होगा, उस समय हम क्लॉटिंग फैक्टर्स को जगाएंगे कि उठो उठो उठो, तुम्हारा काम आ गया है। जब खून बह रहा होगा, जब ब्लीडिंग रोकनी होगी, जब हमें क्लॉट चाहिए होगा, तब हम क्लॉटिंग फैक्टर्स को जगाते हैं कि उठो, क्लॉट बनाओ और खून को जो है ना बहने से रोको, ब्लीडिंग को रोको। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि हमारे बॉडी में प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स होते हैं, हमारे बॉडी में प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स होते हैं, लेकिन इन प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स को हम सुला करके रखते हैं। अदरवाइज क्या होगा, ये प्रोटीन को जो डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स है ना, वो आप बोल सकते हो कि हमारे ऑर्गन की जो मसल है जो कि प्रोटीन की बनी है, उसी को खा जाएंगे, ऑर्गन को ही खा जाएंगे। ऑर्गन की जो दीवार है, वॉल है, है ना, ऑर्गन की जो वॉल है वो बेसिकली बनी होती है प्रोटीन से, और अगर उसी ऑर्गन में हमने प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स छोड़ दिए तो क्या होगा, वो प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स ऑर्गन की दीवार में जो प्रोटीन है उसको खा जाएंगे, ऑर्गन की वॉल पर जो प्रोटीन है वो खा जाएंगे। प्रोटीन ही अगर खा जाएंगे तो वॉल खा जाएंगे, और अगर वॉल ही खप गई तो काहे का ऑर्गन, ऑर्गन तो डैमेज होगा ना। इसी तरीके से हमारे ब्लड में क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, लेकिन उनको हम सुला करके रखते हैं कि जब ज़रूरत होगी, जब क्लॉट की ज़रूरत होगी, जब क्लॉट फॉर्मेशन की ज़रूरत होगी, तो उनको जगाया जाता है कि भाई उठो और क्लॉट बनाओ और ब्लीडिंग को रोको, खून बहने से रोको। इतना आपको समझ में आया? आप देखो ठीक उसी तरीके से ये जो प्रोथ्रोम्बिन है, ये एक क्लॉटिंग फैक्टर है, लेकिन ये अभी इनएक्टिव है, ये अभी इनएक्टिव है। इसको एक्टिवेट कौन करेगा? ये थ्रोम्बोकाइनेस। थ्रोम्बोकाइनेस क्या करेगा? इसको एक्टिवेट करेगा। अच्छा, ये मैं आपको बताऊं, ये बनता है लिवर में। कौन सा कलर लें, कौन सा लें, चलो लेते हैं ब्लू, ठीक है। ये बनता है लिवर में, प्रोथ्रोम्बिन बनता है लिवर में। प्रोथ्रोम्बिन जो कि एक क्लॉटिंग फैक्टर है, जो कि हमारे ब्लड में ही प्रेजेंट होता है, लेकिन हाँ इनएक्टिव फॉर्म में होता है। ये बनता कहाँ है? लिवर में बनता है। और पता है किसकी मदद से?
विटामिन के की मदद से। तो एक जगह कैल्शियम आ रहा है और एक जगह विटामिन के आ रहा है, ठीक है। चलो, तो लिवर में विटामिन के की मदद से ये प्रोथ्रोम्बिन बनता है, जो कि ब्लड में एक क्लॉटिंग फैक्टर है, इनएक्टिव स्टेज में होता है। इसको एक्टिवेट कौन करता है? थ्रोम्बोकाइनेज करता है, और ये क्या बन जाता है? थ्रोम्बिन बन जाता है। क्या बन जाता है? क्या बन जाता है? ये बन जाता है थ्रोम्बिन। अब बारी आती है प्लाज्मा प्रोटीन की। कौन सा वाला प्लाज्मा प्रोटीन? फिब्रिनोजन। कौन सा वाला? फिब्रिनोजन। कौन सा कलर? चलो ये वाला लेते हैं, ठीक है। फिब्रिनोजन ये क्या है? एक प्लाज्मा प्रोटीन तो है ही, एट the same time ये एक क्लॉटिंग फैक्टर भी है, ये एक क्लॉटिंग फैक्टर भी है। लेकिन वही वाली बात है कि बेवजह खून में जो है क्लॉट बनता जाए अच्छी बात तो है नहीं, इसलिए क्लॉटिंग फैक्टर्स को ऐसे सुला के रखते हैं कि सो जा बेटा सो जा मुन्ने, सो जा बेटा सो जा मुन्ने। क्लॉटिंग फैक्टर को सुला के रखते हैं, इनएक्टिव स्टेज में रखते हैं कि जब ब्लीडिंग होगी, क्लॉट बनने की ज़रूरत होगी तब जगाएंगे और इनसे क्लॉट बनवाएंगे। तो ये भी क्या है? क्लॉटिंग फैक्टर, लेकिन इनएक्टिव स्टेज में होता है। हाँ, ये एक प्लाज्मा प्रोटीन है, ये एक क्लॉटिंग फैक्टर भी है, लेकिन इनएक्टिव स्टेज में। इसे एक्टिवेट कौन करता है? ये थ्रोम्बिन। ये थ्रोम्बिन आकर के क्या करेगा? ये थ्रोम्बिन आकर के क्या करेगा? इसको जगाएगा कि उठना, क्या कर रहा है, जिससे क्या बन जाएगा? फाइब्रिन बन जाएगा या फिब्रिन बन जाएगा। देखो बेसिकली होता क्या है कि ये जो फिब्रिनोजन है ना, इसके फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं। फिब्रिनोजन के चलो ये वाला कलर लेते हैं, ओके। इस फिब्रिनोजन के ऐसे फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, फिब्रिनोजन के ऐसे फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं। जब थ्रोम्बिन आकर के इसको जगाता है, फिब्रिनोजन के ऐसे फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसे थ्रेड प्रेजेंट होते हैं। जब थ्रोम्बिन इसको आकर के जगाता है तो बेसिकली पता है क्या होता है, इन फाइबर्स का ना नेटवर्क बन जाता है, इन फाइबर्स का नेटवर्क बन जाता है, एक मैश बन जाता है। ये देखो यहाँ पे क्या हुआ है, फाइबर्स का नेटवर्क बन चुका है। ये क्या है? फाइबर्स का एक नेटवर्क है, एक जाला है, एक मैश है। फिर क्या होता है? कुछ नहीं, ये मैश जाता है, ये नेटवर्क जाता है, ये नेटवर्क जाता है और जहां पर ब्लड कैपिलरी की दीवार फटी है, जहां पर ब्लड कैपिलरी की दीवार फटी है वहां पर जाकर के ये चिपक जाता है। ये नेटवर्क, ये फाइबर्स का नेटवर्क है ना, फाइब्रिन फाइबर्स का जो नेटवर्क है, ये जो मैश है, ये उस जगह पर जाकर के चिपक जाता है जहां से ब्लड कैपिलरी की वॉल फटी है। साथ में क्या होता है, ये देखो, ये मैश तो जाकर के, ये नेटवर्क तो जाकर के चिपक ही गया है फाइबर्स का, लेकिन साथ में देखो लपेटे में कौन आ गए हैं, ये डैमेज्ड आरबीसीज। ये जो डैमेज्ड आरबीसीज है ना, डैमेज्ड आरबीसीज इस नेटवर्क में फंस जाते हैं। ना सिर्फ डैमेज्ड आरबीसीज बल्कि डब्ल्यूबीसीज भी तो आते हैं लड़ने के लिए कि हम भी लड़ाई करेंगे। भाई क्या बताया था मैंने आपको कि जब कैपिलरी डैमेज होती है, जब कैपिलरी डैमेज होती है तो कैपिलरी के अंदर जो ब्लड होता है, ब्लड के जो ब्लड सेल्स होते हैं वो भी डैमेज होते हैं। प्लेटलेट्स भी तो डैमेज हुए थे ना, जो डैमेज्ड प्लेटलेट्स थे वो रप्चर हुए थे, और रप्चर्ड प्लेटलेट्स से ही तो थ्रोम्बोप्लास्टिन निकलता है कि नहीं निकलता। तो ज़रा सोचो कि जो प्लेटलेट्स हैं वो कितने महान होते हैं कि वो डैमेज हो भी जाते हैं, प्लेटलेट्स डैमेज हो भी जाते हैं, फिर वो फट जाते हैं, फटने के बाद भी, रप्चर होने के बाद भी थ्रोम्बोप्लास्टिन निकालते हैं जो कि कैल्शियम आयंस के साथ मिलकर के थ्रोम्बोकाइनेज बनता है, और आगे की प्रोसेस होती है, एक पूरा क्लॉट बन जाता है, फाइबर्स का एक नेटवर्क बन जाता है। अभी ये क्लॉट नहीं बना है, अभी ये क्लॉट नहीं बना है, है ना, अभी क्लॉट बनेगा कैसे? अभी तो ये क्या है, फिब्रिन फाइबर्स का एक नेटवर्क है जो कि जहाँ से दीवार फटी है, वॉल फटी है कैपिलरी की, वहाँ जाकर के चिपक गया है। अब इस नेटवर्क में, इस फाइबर्स के नेटवर्क में डैमेज्ड आरबीसीज आकर के फंस जाएंगे, डैमेज्ड डब्ल्यूबीसीज भी जो है ना आकर के फंस जाते हैं, है ना। आप बोल सकते हो कि जो आरबीसीज हैं वो, मतलब आरबीसीज जो हैं, जो डब्ल्यूबीसीज जो हैं, है ना, वो इतने डैमेज हुए कि मर ही गए हैं। इनमें आप बोल सकते हो कि प्लेटलेट्स भी जो है ना आकर के फंस जाते हैं। तो अब देखो ये क्या बन गया है, एक फाइबर्स का, फिब्रिन फाइबर्स का एक नेटवर्क बन गया है जिसमें कि ब्लड सेल्स क्या है, डैमेज्ड या डेड ब्लड सेल्स। ऐसे नहीं जिंदा आरबीसीज नहीं भाई, जिंदा आरबीसीज को बहुत काम होता है, है ना, वो ऐसे फालतू के नाटक नहीं करती रहती बैठ करके कि अरे हम तो फंस गए हैं नेटवर्क में, ऐसा नहीं होता है। तो ये जो फिब्रिन फाइबर्स का नेटवर्क है, इस नेटवर्क में ब्लड सेल्स फंस गए हैं, ब्लड सेल्स ट्रैप हो गए हैं। आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स, ये सब मरे हुए हैं, डेड है।
ये बनता है क्या? क्लॉट। इसे हम बोलते हैं क्या? क्लॉट। पता नहीं आपको ये दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा। इसे हम बोलते हैं क्या? क्लॉट। तो फिब्रिन फाइबर्स का बेसिकली क्या होता है, ये एक नेटवर्क होता है, मैश होता है, जिसमें कि डेड और डैमेज्ड ब्लड सेल्स फंसे रहते हैं। डेड और डैमेज्ड ब्लड सेल्स फंसे रहते हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स वगैरह। फिर ये बन जाता है क्या? क्लॉट। और ये क्लॉट जाकर के क्या करेगा, यहाँ पे ऐसे चिपक जाएगा वॉल पर, जहाँ से वॉल फटी होगी, ताकि जो ब्लड है वो बहना बंद हो जाए। ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं क्या? Blood clotting. अब देखो ऐसा है कि शुरुआत में ना ये जो पूरी प्रोसेस है, जाहिर सी बात है इतनी लंबी प्रोसेस है, इसको होने में टाइम लगेगा, इतनी लंबी प्रोसेस है, इसको होने में टाइम लगेगा, है ना। तब तक तो जो ब्लड है वो बहता जाएगा। इसलिए क्लॉट बनने के पहले एक टेम्परेरी क्लॉटिंग भी होती है, है ना। एक आप बोल सकते हो कि टेम्परेरी क्लॉटिंग भी होती है। इसमें क्या होता है, मतलब अल्टीमेटली तो यही क्लॉट बनने वाला है, है ना। अल्टीमेटली यही पूरी प्रोसेस होने वाली है blood clotting की, और यही क्लॉट बनने वाला है, और यही क्लॉट क्या करेगा, ब्लीडिंग को रोकेगा। लेकिन जब तक ये बन रहा है तब तक बोलते हैं ना कि किसी की हड्डी टूटी हो, है ना, किसी की हड्डी टूटी हो तो फाइनल प्लास्टर करने के पहले फर्स्ट एड भी तो दिया जाता है ना, एक सपोर्ट दिया जाता है कि भाई जो हड्डी है वो और जो है ना कहीं मतलब वैसे भी टूट चुकी है तो वो और ज़्यादा कहीं डिसलोकेट ना हो जाए, इंसान को ज़्यादा तकलीफ़ ना हो, दर्द ना हो, उस चीज़ के लिए। ठीक है, हाँ जी। तो ठीक इसी तरीके से ब्लीडिंग तो रुकनी ही है, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, ब्लीडिंग तो रुकेगी ही रुकेगी, लेकिन इस क्लॉट को बनने में थोड़ा सा समय लग सकता है। तब तक क्या होगा, ब्लीडिंग होती रहेगी, खून बहता रहेगा। तो उसको रोकने के लिए एक टेम्परेरी क्लॉटिंग भी होती है। उसमें क्या होता है ना कि जो प्लेटलेट्स हैं, <laughs> जिंदा प्लेटलेट्स, वो आकर के यहाँ पर चिपकने लगते हैं, जहाँ से कैपिलरी की वॉल रप्चर हुई है ना, फटी है, उस जगह पर प्लेटलेट्स आकर के चिपकने लगते हैं और बदले में केमिकल्स जो है ना सेक्रीट करते हैं, जिसके कारण और प्लेटलेट्स आकर के अट्रैक्ट हो जाते हैं उन केमिकल्स की तरफ, और प्लेटलेट्स जो हैं अट्रैक्ट हो जाते हैं और आकर के चिपक जाते हैं कहाँ, इस जगह पर जहाँ से वॉल जो है वो रप्चर हुई है। तो वो एक टेम्परेरी क्लॉट बन जाता है सिर्फ प्लेटलेट्स का। टेम्परेरी होता है क्योंकि उससे एज सच जो है ना कुछ मतलब वो तो टेम्परेरी हुआ ना, वो इतना इफेक्टिव होता नहीं है। इफेक्टिव तो यही होता है, आई बात समझ में? तो शुरुआत में क्या होता है ना, प्लेटलेट्स आकर के चिपक जाते हैं। जो चिपके हुए प्लेटलेट्स हैं कहाँ चिपकेंगे आकर के, जहाँ से कैपिलरी की वॉल रप्चर हुई है। जो चिपके हुए प्लेटलेट्स हैं वो जो है ना और कुछ केमिकल्स रिलीज़ करते हैं। चिपके हुए प्लेटलेट्स कुछ और केमिकल्स रिलीज़ करते हैं जिनसे कि दूसरे प्लेटलेट्स भी अट्रैक्ट होकर के आकर के चिपकने लगते हैं, ताकि किसी तरीके से ब्लीडिंग टेम्प्रेरी बेसिस पर रुक जाए। फिर तो क्या होगा, ये आप बोल सकते हो कि ये पूरी प्रोसेस होगी और ये क्लॉट बन जाएगा सुंदर सा, और बस। आई बात समझ में? ब्लीडिंग जो है वो रुक जाएगी। तो ये क्लॉट क्या है? क्लॉट बेसिकली आप बोल सकते हो कि जो फाइबर्स हैं, फिब्रिन फाइबर्स है ना, जो क्लॉट है वो बेसिकली है क्या, तो ये फिब्रिन फाइबर्स का एक नेटवर्क होता है, फाइबर्स का एक नेटवर्क होता है, फाइबर्स का एक जाल होता है, फाइबर्स का एक मैश होता है, जिसमें कि dead and damaged blood cells, dead and damaged blood cells जैसे कि RBCs, WBCs, platelets, ये आकर के फंस जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, फाइबर्स का एक नेटवर्क है, एक जाल है क्लॉट, जिसमें कि dead and damaged blood cells, RBCs, WBCs, platelets, ये आकर के उलझ जाते हैं। तो क्या बन जाता है, एक क्लॉट बन जाता है, सुंदर सा, प्यारा सा, सच्चा सा। अब ज़रा ये देखो, जब बोलते हैं ना, जब मम्मी पीछे पड़ती हैं कि बेटा स्कूल जा रहा है, खेलने जा रहा है, कहीं भी जा रहा है, एक गिलास दूध पी करके चला जा। हम बोलते हैं कि उफ मम्मी प्लीज़ दूध पीने के लिए मत बोलो। तो मम्मी बोलती हैं कि बेटा दूध पी ले, दूध सेहत के लिए अच्छा होता है। तो आप बोलोगे कि मैम नहीं मम्मी, हमारी जो बोन्स है ना वो ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है, हमारी हड्डियाँ एकदम ठीक है, है ना, हमें जो है ना दूध पीने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपकी हड्डियाँ मजबूत हो सकती हैं, लेकिन दूध में जो कैल्शियम होता है वो कैल्शियम यहाँ भी तो इस्तेमाल हो रहा है। अगर बॉडी में कैल्शियम की कमी होगी, दिमाग लगाओ ज़रा, अगर बॉडी में कैल्शियम की कमी होगी तो क्या ये थ्रोम्बोकाइनेज बन सकता है? अगर ये थ्रोम्बोकाइनेज नहीं बनेगा तो ये प्रोथ्रोम्बिन, जो कि एक क्लॉटिंग फैक्टर है, इनएक्टिव स्टेज में होता है, ये थ्रोम्बिन कैसे बन पाएगा, ये एक्टिव कैसे हो पाएगा, है ना, ये एक्टिव कैसे हो पाएगा? अगर कैल्शियम आयंस नहीं होंगे तो ये थ्रोम्बोकाइनेज कैसे बनेगा? थ्रोम्बोकाइनेज नहीं बनेगा तो ये थ्रोम्बिन कैसे बनेगा? थ्रोम्बिन नहीं बनेगा तो ये फिब्रिन कैसे बनेगा? क्लॉट कैसे बनेगा भाई? फाइबर्स का नेटवर्क कैसे बनेगा? दिमाग लगाओ जरा अपना। तो इसीलिए कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए दूध पीना इंपॉर्टेंट होता है। ठीक इसी तरीके से मैंने आपको बताया कि जो प्रोथ्रोम्बिन है वो बनता है कहाँ, लिवर में, और किसकी मदद से, विटामिन के की मदद से। तो अगर आप अपनी डाइट में अपनी डाइट में प्रॉपर विटामिन के नहीं लेते हो तो कहीं ना कहीं प्रोथ्रोम्बिन जो है बनने में दिक्कत होगी। और अगर प्रोथ्रोम्बिन जो कि एक क्लॉटिंग फैक्टर है, अगर विटामिन के अपनी डाइट में अच्छे से नहीं लेते हो तो जो प्रोथ्रोम्बिन क्लॉटिंग फैक्टर है उसके बनने में दिक्कत आएगी। अगर उसके बनने में दिक्कत आएगी तो क्लॉट बनने में दिक्कत आएगी, और अगर क्लॉट बनने में दिक्कत आएगी तो आप खुद समझदार हो। अगर क्लॉट बनने में दिक्कत आएगी तो आप खुद समझदार हो कि क्या होगा, ब्लीडिंग जो है होती जाएगी, खून जो है ना रुकने का नाम नहीं लेगा। ठीक है, तो ये सवाल जब हमारी क्विज होगी ना तो मैं पूछूंगी कि बताना भाई कि कौन सा विटामिन है, कौन सा ऐसा आयन है जो कि blood clotting में चाहिए होता है। ये ncert के बाहर जाकर के मैंने आपको थोड़ा सा पढ़ा दिया है, मतलब ncert के बाहर मतलब ये नहीं कि मैंने आपको 11th का पढ़ाया है, ये इम्पॉर्टेंट है आपके लिए पढ़ना। ठीक है, सब कुछ यहाँ पर जो है ना लिखी हुई है, तो आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बस ये ध्यान रखना कि जो क्लॉट है, है ना, देखो फिब्रिनोजन जो कि क्या होता है, एक क्लॉटिंग फैक्टर होता है, ये एक प्लाज्मा प्रोटीन है डेफिनेटली, ये एक क्लॉटिंग फैक्टर भी है, इनएक्टिव स्टेज में होता है। इसके बेसिकली ऐसे फाइबर्स होते हैं, तो जब थ्रोम्बिन आकर के इसको जगाता है, एक्टिवेट करता है, तो ये क्या बन जाता है, फाइब्रिन बन जाता है। फाइब्रिन के जो फाइबर्स होते हैं ना, इन फाइबर्स का अब एक नेटवर्क बन जाता है और इसी नेटवर्क में आकर के dead and damaged blood cells trap हो जाते हैं। एक बहुत ही अच्छी पिक्चर है मेरे पास क्लॉट की, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, पर पहले इतना जो है ना आप क्या करोगे, वीडियो को पॉज करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे, बहुत ज़रूरी है ये आपके लिए, ठीक है ना। एक सीक्वेंस में लिखा हुआ है तो सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। सीक्वेंस मतलब फ्लो चार्ट के थ्रू जो है वो पढ़ना आसान होता है, चीज़ें जो है ना सिस्टमेटिक हो जाती हैं, ठीक है। अब एक काम करते हैं, अब जो लिखा हुआ है वो भी हम एक बार रीड कर लेते हैं, ताकि जो है आपको क्या बोलते हैं कोई वो ना रह जाए कि मैम आपने जो पढ़ाया था वो तो आपने पढ़ा दिया, लेकिन जो लिखा हुआ है स्लाइड्स पर वो तो आपने हमको पढ़ाया ही नहीं। चलो वो भी हम एक बार रीड कर ही लेते हैं, रीड कर लेते हैं। इसके बाद में blood clotting अपना कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम बात करते हैं किसकी, lymphatic system की। lymphatic system भी मैं आपको डायग्राम से समझाऊंगी, अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई डाउट आपको रह ही नहीं जाएगा। देखो यहाँ पे when a tissue is wounded या ब्लड वेसल जो है वो रप्चर हो जाती है due to some injury, the blood flows through it. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी ना छगन लाल को चोट लगी <laughs> तो जहाँ पर उसको चोट लगी थी वहाँ के जो है ना टिश्यू डैमेज हो जाते हैं, ब्लड वेसल्स जो कैपिलरीज हैं वो रप्चर हो जाती हैं। If not checked, it may cause an excessive loss of blood. Sometimes this immense loss of blood even leads to death. मतलब आप ये समझ लो ना कि कभी कभी आपने जो है ना, अगर आप लोग न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हो या न्यूज़ देखते हो तो कभी कभी आपने ऐसा सुना होगा कि किसी का इतना ज़ोरदार एक्सीडेंट हुआ कि ऑन the spot death हो गई। कैसे?
इतना ब्लड लॉस हुआ है ना कि मतलब जब तक लोग मदद कर पाए, एम्बुलेंस जो है ना आ पाई, एम्बुलेंस हॉस्पिटल जो है ना लेकर के जा पाती, तब तक क्या हुआ, बॉडी से इतना खून बहा कि ऑन the spot death हो गई। ऐसा भी होता है, है ना। तो ये जो ब्लीडिंग है ये अच्छी बात तो है नहीं, जाहिर सी बात है। However, the body has its own natural device of preventing the loss of blood by forming a blood clot. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई हमारे बॉडी में एक नेचुरल प्रोसेस चलती है जिसे हम क्या बोलते हैं, blood clotting. इस blood clotting से होता क्या है, क्लॉट बनता है, और ये क्लॉट क्या करता है, ये क्लॉट आप बोल सकते हो कि ब्लीडिंग को रोकता है, which plugs the injury and stops for the flow of blood and also checks the entry of pathogenic micro organism. जाहिर सी बात है, अगर चोट लग जाती है नहीं तो हम उसको पहले डिटॉल से साफ़ करते हैं, है ना, बिटाडाइन लगाते हैं। क्यों? क्योंकि जो घाव हुआ है, स्किन तो फट गई है यहाँ की, है ना, स्किन तो यहाँ की आप बोल सकते हो कि हट चुकी है। अब यहाँ पे घाव है, अंदर के जो सेल्स हैं वो एक्सपोज हो गए, भाई स्किन तो निकल गई ना यहाँ की, जब चोट लगती है तो स्किन निकल जाती है जहाँ पर चोट लगती है, है ना। अंदर के जो सेल्स हैं वो बाहर एक्सपोज हो जाते हैं, और हमको पता है कि हमारे एयर में बहुत सारे क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, तो वो कभी भी आकर के जो है ना सेल्स को डैमेज कर सकते हैं। इसीलिए आप बोल सकते हो कि जो क्लॉट है ना, वो ऐसे आकर के क्या बोलेंगे उसको, जहाँ पर भी डैमेज हुआ है उस जगह को सील कर देता है, ताकि ब्लीडिंग तो रुके ही रुके, ब्लड जो निकल रहा है वो तो मतलब वो तो रुक ही जाए, बाहर निकलना बंद हो जाए। एट the same time जो पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी अंदर ना घुस पाए। The process of blood clotting is a complex process which is mainly initiated and maintained by the platelets which circulate around the body along with other blood components. Okay, तो ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जो कि मेनली कैसे इनिशिएट होती है और कैसे मेंटेन होती है प्लेटलेट्स के थ्रू। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि प्लेटलेट्स का हम इंतजार, मतलब प्लेटलेट्स को हम और पढ़ेंगे आज के इस सेशन में blood clotting में, है ना। जब हम ब्लड कॉर्पसल्स पढ़ रहे थे, जब हम फॉर्म्ड एलिमेंट्स पढ़ रहे थे, तो मैंने आपको आरबीसीज के बारे में पढ़ाया था, डब्ल्यूबीसीज के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, प्लेटलेट्स के लिए बोला था कि आज के इस सेशन में पढ़ेंगे, तो देखो पढ़ लिया। तो ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जो कि इनिशिएट और मेंटेन होती है कैसे, by platelets which circulate around the body along with other blood components. ठीक है, चलो ये देखो, मैं इस नेटवर्क की बात कर रही थी। ये क्या है, ये एक ब्लड क्लॉट है। इस ब्लड क्लॉट में आपको फाइबर्स का नेटवर्क नजर आ रहा होगा। ये देखो, ये क्या है, ये बहुत ही सुंदर सा ब्लड क्लॉट है बेटा। ये क्या है, ब्लड क्लॉट।
ठीक है। इसमें आपको सुंदर से फाइबर्स का नेटवर्क नज़र आ रहा होगा। नेटवर्क में आप देख सकते हो कि किस तरीके से जो आरबीसीज है, डेड एंड डैमेज्ड आरबीसीज फंसी हुई हैं। ये देखो, ये जो है ना डब्ल्यूबीसीज भी फंसे हुए हैं बीच बीच में, प्लेटलेट्स भी जो है ना आपको यहाँ पर फंसे हुए मिलेंगे। तो ये एक बहुत ही सुंदर सी इमेज है किसकी, ब्लड क्लॉट की। ये असली में ऐसा ही होता है। यहाँ पर आपको फाइबर्स का नेटवर्क मिल रहा है। इस नेटवर्क में dead and damaged RBCs फंसे हुए हैं, एंटेंगल्ड है। डब्ल्यूबीसीज भी यहाँ पे फंसे हुए हैं, dead and damaged. In the region of injury the platelets rupture. जहाँ इंजरी होती है, जो साइट ऑफ इंजरी है, जहाँ पर चोट लगती है, वहाँ के जो प्लेटलेट्स हैं वो क्या होते हैं, ऐसे रप्चर हो जाते हैं और रिलीज करते हैं एक सब्सटेंस को जिसको हम बोलते हैं थ्रोम्बोप्लास्टिन। ये देखो, बताया था ना मैंने आपको थ्रोम्बोप्लास्टिन। तो जहाँ पर चोट लगती है, at the site of injury, at the site of injury जो प्लेटलेट्स हैं वो क्या करते हैं, रप्चर करते हैं। रप्चर, जो रप्चर्ड प्लेटलेट्स हैं बेसिकली वहाँ से रिलीज उनसे रिलीज होता है क्या, एक सब्सटेंस जिसका नाम है क्या, थ्रोम्बोप्लास्टिन। ये thromboplastin along with calcium ions convert हो जाता है किसमें, थ्रोम्बोकाइनेस में। तो कैल्शियम आयंस के साथ थ्रोम्बोप्लास्टिन जो कि रप्चर्ड प्लेटलेट्स से रिलीज हुआ है, क्या बन जाता है, थ्रोम्बोकाइनेस। This thrombokinase जो है कन्वर्ट करता है प्रोथ्रोम्बिन को, है ना। थ्रोम्बोकाइनेस क्या करता है, प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट करता है थ्रोम्बिन में। प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट करता है थ्रोम्बिन में। Vitamin K is essential for the formation of prothrombin in liver. पूछूंगी मैं, याद रखना क्विज में ये वाला क्वेश्चन आएगा। Thrombin then changes soluble fibrinogen protein into fibrin. फिर इसके बाद में ये जो थ्रोम्बिन है, देखो मैंने आपको बताया था ना कि जो थ्रोम्बिन है, ये जो थ्रोम्बिन है ये क्या करेगा, ये जाकर के फिब्रिनोजन को चेंज कर देगा किसमें, फिब्रिन में। फिब्रिनोजन को चेंज कर देगा किसमें, फिब्रिन में, ठीक है। The latter undergoes rapid polymerization to form long fibers. तो बेसिकली ऐसे फाइबर्स होते हैं फिब्रिनोजन के। जब फिब्रिनोजन जो है कन्वर्ट होता है किसमें, फिब्रिन में। जब फिब्रिनोजन कन्वर्ट होता है फिब्रिन में तो बेसिकली पॉलीमराइजेशन होता है, ऐसे लंबे लंबे फाइबर्स का नेटवर्क बन जाता है। The fibers form a network over the damaged या इंजर्ड रीजन, जहाँ पर ब्लड कैपिलरी की वॉल फटी है, जहाँ से ब्लड कैपिलरी की वॉल रप्चर हुई है, वहाँ पर देखो फाइबर्स का जो नेटवर्क है वो चला जाता है एंड ट्रैप कर लेता है डेड ब्लड कॉर्पसल्स को और बना लेता है क्या, ब्लड क्लॉट। तो सिर्फ ये मत बोलना कि ब्लड क्लॉट मतलब क्या, फाइबर्स का नेटवर्क। ब्लड क्लॉट मतलब क्या, फाइबर्स का नेटवर्क ना। फाइबर्स के नेटवर्क फाइबर्स के नेटवर्क में dead and damaged blood cells होते हैं। डेड एंड डैमेज्ड फाइबर्स के नेटवर्क में कौन फंसे रहते हैं? Dead and damaged blood cells, WBCs, RBCs, platelets. तो वो बनता है क्या? क्लॉट। ठीक है, देखो ना, the fibres form a network over the damaged region and trap dead blood corpuscles and form a blood clot. तो ब्लड क्लॉट की ये इमेज ध्यान रखना, ठीक। चलो, आप देख सकते हो कि किस तरीके से ये जो वेसल थी या जो ब्लड कैपिलरी थी, इसकी जो दीवार है वो यहाँ से फट गई थी, है ना। ये क्या है? This is blood capillary या ब्लड वेसल भी बोल सकते हो, है ना। दीवार यहाँ से फट गई थी और देखो यहाँ से किस तरीके से जो आरबीसीज वगैरह हैं, जो प्लेटलेट्स हैं, वो कैसे बाहर निकल रहे थे, यानी कि यहाँ से ब्लीडिंग हो रही थी, है ना। यहाँ पर क्या हो रहा था? ब्लीडिंग हो रही थी। फिर इसके बाद में देखो फाइबर्स का नेटवर्क बन गया, है ना। नेटवर्क में जो है ना आकर के dead and damaged blood cells and trap हो गए, तो क्या बन गया? क्लॉट बन गया। और देखो क्लॉट किस तरीके से आकर के ब्लीडिंग को रोक देता है। कुछ पल्ले पड़ा कि नहीं? ये देखो, ठीक है। क्लॉट में देखो फिब्रिन फाइबर्स, फिब्रिन के लंबे लंबे फाइबर्स हैं, नेटवर्क है, फिब्रिन के लंबे लंबे फाइबर्स हैं, नेटवर्क है फाइबर्स का, जिसमें कि रेड ब्लड सेल्स हैं, वाइट ब्लड सेल्स हैं, प्लेटलेट्स जो है ना एंट्रैप्ड हैं। ये सारे डेड एंड डैमेज्ड हैं। ये मत सोचना, अरे भाई आप क्या बताया मैंने आपको कि आरबीसीज के पास, डब्ल्यूबीसीज के पास, प्लेटलेट्स के पास बड़े सारे काम होते हैं। तो ये तो मतलब नहीं है कि जो है ना बेवजह आरबीसीज और डब्ल्यूबीसीज आकर के फंस गए हों उसमें नेटवर्क में ना, जो डेड हैं, जो डैमेज्ड है, वहीं आकर के फंसेंगे, ठीक। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। एनी, तो blood clotting होता है कंप्लीट। इतना ही मुझे आपको पढ़ाना था और इतना ही आपको पढ़ना था। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को blood clotting अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है लिम्फेटिक सिस्टम। अब मैं आपको पढ़ाऊंगी लिम्फेटिक सिस्टम। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि लिम्फेटिक सिस्टम बनता कैसे है, ठीक है। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि लिम्फेटिक सिस्टम बनता कैसे है। कैसे देखेंगे, कैसे पढ़ेंगे? डायग्राम के थ्रू। देखो ऐसा है कि मेरा काम ना बिना डायग्राम के चलता ही नहीं है, मैं तो खाना भी डायग्राम के साथ ही खाती हूँ, ठीक है। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं क्या? Lymphatic system.
यहाँ पर मैं एक डायग्राम ड्रॉ करने जा रही हूँ। आपको क्या करना है कि इस डायग्राम को बहुत अच्छे से देखना है और जो मैं बोलूँगी उसे बहुत अच्छे से सुनना है। जितना ध्यान से देखोगे, जितना ध्यान से सुनोगे, उतना अच्छे से समझ में आएगा और चीज़ें सीधे दिमाग में जाकर के बैठती जाएंगी। ठीक, तो चलो शुरू करते हैं। शुरुआत होती है आर्टरी से। शुरुआत होती है आर्टरी से। ये क्या है? आर्टरी है। आर्टरी क्या होती है? ब्लड वेसल, ठीक है। ये है आर्टरी जो कि है एक ब्लड वेसल। अब ये जो ब्लड वेसल आर्टरी है ना, ये आगे जाकर के कुछ और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है। ये क्या है? आर्टरी है। ये एक ब्लड वेसल है जो कि आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है। ठीक, कुछ इस तरीके से ये। और इन पतली पतली ब्लड वेसल्स को हम क्या बोलते हैं? आर्टेरियोल्स। क्या बोलते हैं? आर्टेरियोल्स। ये क्या है? आर्टेरियोल्स। ये एक आर्टेरियोल है और ये भी एक आर्टेरियोल है। शुरुआत हमने करी है एक आर्टरी से। आर्टरी क्या है? एक ब्लड वेसल है जो कि आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती हैं और इन्हीं पतली पतली ब्लड वेसल्स को हम क्या बोलते हैं? आर्टेरियोल्स। क्या? आर्टेरियोल्स। ये एक आर्टेरियोल और ये भी एक आर्टेरियोल। ठीक है, अभी मैं बात करती हूँ इस आर्टेरियोल की। ये आर्टेरियोल आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है। ये वाली आर्टेरियोल खुद एक पतली ब्लड वेसल है, लेकिन ये पतली ब्लड वेसल आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है, कुछ इस तरीके से।
कुछ इस तरीके से, ठीक। ये और ले लो, ठीक है, या इतनी ही रहने देते हैं वरना हौश पौश हो जाएगी। तो ये जो और पतली पतली ब्लड वेसल्स आई हैं, इन्हें पता है अब हम क्या बोलेंगे? इन्हें हम बोलते हैं कैपिलरीज। ये क्या होती हैं? कैपिलरीज, ठीक है। ये भी एक कैपिलरी है, ये भी है, ये भी है, जिसके बारे में हमने अभी blood clotting में समझा था, पढ़ा था। अब होता क्या है, ये जो कैपिलरीज है ना, ये कैपिलरीज एक ऑर्गन में एंटर कर जाती हैं। ये कैपिलरीज एक ऑर्गन में एंटर कर जाती हैं। ये क्या है? ऑर्गन है। ये क्या है? ये है एक ऑर्गन, ठीक है। ऑर्गन के अंदर क्या होगा? सपोज ऑर्गन के अंदर ये एक टिश्यू है। वैसे तो बहुत सारे टिश्यूज होते हैं, लेकिन अभी के लिए हम जितना जो है ना अपने डायग्राम को सिंपल रखें उतना ही आपको क्लियरली समझ में आएगा। ये एक ऑर्गन है। ये क्या है? ये है ऑर्गन का एक टिश्यू, ऑर्गन का टिश्यू। टिश्यू में क्या होते हैं? सेल्स होते हैं कि नहीं होते हैं? ये देखो, ये सेल्स हैं, ठीक है। ये क्या है? सेल्स हैं। ये जो आपको स्पेस नज़र आ रही है, एक मिनट यहाँ पर मैं लिख भी देती हूँ कि ये क्या है, टिश्यू के सेल्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सेल्स के बीच में जो स्पेस नज़र आ रही है, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देती हूँ तो आपको समझ में आएगा। ये देखो, सेल्स के बीच में ये जो स्पेस है, है ना, सेल्स के बीच में यहाँ पर क्या है? स्पेस है। और इस स्पेस को क्या बोलेंगे आप ही बताओ। अरे सेल्स के बीच की स्पेस को क्या बोलते हैं? Intercellular spaces. Easy है ना। तो ये क्या है? This is intercellular spaces.
आप बोलोगे कि मैम कुछ ज़्यादा ही स्पेसेस नहीं है सेल्स के बीच में, इतनी नहीं होती है। मैंने आपको क्या बताया, अपने डायग्राम को हम जितना सिंपल रखेंगे उतना बेहतर तरीके से आपको समझ में आएगा। अगर मैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ड्रॉ कर दूँगी तो यहाँ पर कुछ नहीं, खिचड़ी बन जाएगी। खिचड़ी बन तो जाएगी लेकिन आपको पसंद नहीं आएगी, मतलब आपको समझ नहीं आएगी। तो हम अपने डायग्राम को बिल्कुल सिंपल रख रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। शुरुआत कहाँ से हुई थी? शुरुआत हुई थी इस आर्टरी से। कहाँ से हुई थी शुरुआत? आर्टरी से हुई थी। आर्टरी क्या है? एक ब्लड वेसल है। आर्टरी क्या है? एक ब्लड वेसल है। ये ब्लड वेसल आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है। आर्टरी एक ब्लड वेसल है जो कि आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाती है। और इन पतली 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 ब्लड वेसल्स को हम क्या बोलते हैं? अरे आर्टरी एक ब्लड वेसल है भाई, जो कि आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाएंगी। और उन्हीं पतली पतली ब्लड वेसल्स को हम क्या बोलते हैं? आर्टेरियोल्स। क्या बोलते हैं? आर्टेरियोल्स। तो ये भी एक आर्टेरियोल, ये भी एक आर्टेरियोल। अभी हमने फोकस किया है इस वाली आर्टेरियोल पर। ये जो आर्टेरियोल है ये भी आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाएगी। ये जो आर्टेरियोल है ना, ये भी आगे जाकर के और पतली पतली ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो जाएगी और उन और पतली ब्लड वेसल्स को हम क्या बोलेंगे? उन और पतली ब्लड वेसल्स को हम बोलेंगे ब्लड कैपिलरीज। ठीक है। अब ये जो ब्लड कैपिलरीज हैं ये एंटर कर जाती है एक ऑर्गन में। ये ब्लड कैपिलरीज और पतली पतली ब्लड कैपिलरीज एंटर कर जाती हैं एक ऑर्गन में। ये क्या है? एक ऑर्गन है। ये क्या है? ऑर्गन का एक टिश्यू है और इस टिश्यू में आपको सेल्स नज़र आ रहे होंगे। सेल्स के बीच में आपको स्पेसेस नज़र आ रही होंगी, सेल्स के बीच में आपको जगह नज़र आ रही होगी, स्पेसेस नज़र आ रही होंगी, जिन्हें हम क्या बोलते हैं? Intercellular spaces. ठीक। अब देखो क्या होता है, ठीक है भाई, ऐसा है कि ये जो हमने आर्टरी बनाई थी इसमें क्या फ्लो हो रहा होगा, अपना दिमाग लगाओ। ये जो हमने यहाँ पर आर्टरी बनाई थी इसमें क्या फ्लो हो रहा होगा? चमनप्राश, रूह अफ़ज़ा? नहीं, ब्लड। एग्जैक्टली। इस आर्टरी में, अरे इस आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा होगा, तो कुछ इस तरीके से हम ब्लड जो है बना देते हैं। आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा होगा, फिर ये ब्लड कहाँ जाएगा? ये ब्लड जाएगा आर्टेरियोल्स में, है ना। ब्लड कहाँ जाएगा? आर्टेरियोल्स में। ये लो चला गया। आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा था, ये ब्लड कहाँ गया? आर्टेरियोल्स में गया। अब आर्टेरियोल्स से ये ब्लड कहाँ जाएगा? तो इन कैपिलरीज में। कहाँ जाएगा? इन कैपिलरीज में। ठीक है, कुछ इस तरीके से, ये देखो कैपिलरीज में ये गया ब्लड। अब क्या होगा? कैपिलरीज में ब्लड फ्लो हो रहा है, आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा था, ये ब्लड कहाँ गया? आर्टेरियोल्स में गया। आर्टेरियोल्स से ये ब्लड कहाँ गया? ब्लड कैपिलरीज में आ गया। अब ब्लड कैपिलरीज से कहाँ जाएगा? ब्लड कैपिलरीज में ही रहेगा ये ब्लड, ब्लड कैपिलरीज में ही ये ब्लड रहेगा। ऐसा नहीं कि कूद के बाहर आ जाएगा कि मैं हूं ना, सरप्राइज ना। आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा था, यही ब्लड आर्टेरियोल्स में जाएगा, आर्टेरियोल्स से ये ब्लड ब्लड कैपिलरीज में आएगा और ब्लड कैपिलरीज में ही ये ब्लड फ्लो होता रहेगा, कैपिलरीज के बाहर नहीं आएगा। तो इसको हमें आगे कंटिन्यू करना होगा। आई बात समझ में? हमें इसे आगे कंटिन्यू करना होगा। ऐसा नहीं होता कि कैपिलरीज के जो ना, कैपिलरीज के बाहर आ जाए ब्लड, कैपिलरीज के बाहर ब्लड आता है। अभी अभी blood clotting पढ़ाई थी ना मैंने, उसमें क्या हो रहा था, ब्लीडिंग कैसे हो रही थी?
ब्लीडिंग तभी तो होती है ना जब ब्लड कैपिलरीज से ब्लड बाहर आ जाता है। अरे ब्लड कैपिलरीज से जब ब्लड बाहर आ जाता है, स्किन के बाहर आ जाता है, तभी उसी को तो हम बोलते हैं ब्लीडिंग। तो यहाँ पर हम ब्लीडिंग नहीं पढ़ रहे हैं, ब्लीडिंग हो चुकी, क्लॉटिंग हो चुकी, अब आगे बात कर रहे हैं। इन कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो ब्लड इन कैपिलरीज में ही फ्लो होता रहेगा, बाहर नहीं आने वाला। अभी कि आप सोच रहे हो कि ऑर्गन के लेवल पर, ऑर्गन के लेवल पर, ऑर्गन के अंदर कैपिलरीज आ गई हैं तो कैपिलरीज का जो ब्लड होगा वो ऑर्गन में जाकर के फैल जाएगा ना, कैपिलरीज के अंदर ही ब्लड फ्लो होता रहेगा। तो इसको हमें आगे कंटिन्यू करना होगा, इन कैपिलरीज को ऐसे छोड़ नहीं देंगे। छोड़ देंगे तो क्या होगा, कैपिलरीज के अंदर का जो ब्लड है वो पूरे ऑर्गन में आ जाएगा, ऑर्गन में जो है ना ब्लड भरता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा। कैपिलरीज को अगर हमने ऐसे ही छोड़ दिया ओपन, तो पूरा का पूरा जो ब्लड है वो कहाँ आ जाएगा, ऑर्गन में। ऑर्गन में जो है ना ब्लड आता जा रहा है, आता जा रहा है, ऑर्गन में ब्लड भरता जा रहा है, भरता जा रहा है, ऑर्गन फाट से क्या होगा, फट जाएगा। नहीं होना चाहिए ना, ये नहीं होना चाहिए, इसीलिए इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे। चलो कंटिन्यू करते हैं कुछ इस तरीके से। ये जो कैपिलरीज हैं, ये जो कैपिलरीज हैं, ठीक है, थोड़ा सा और पतला कर देते हैं, पतला पतला, हाँ। ये जो कैपिलरीज हैं, अब ये आगे जाकर के पता है किस में मिलेंगी, ये जो कैपिलरीज हैं ये आगे जाकर के मिलने वाली हैं, पता है किसमें, विनियोल में। किसमें, विनियोल में। जैसे कि आर्टेरियोल होता है वैसे क्या होता है यहाँ पर, विनियोल भी होता है, विनियोल भी होता है। एक मिनट में स्पेलिंग चेक कर लूँ विनियोल की, विनियोल, हाँ ठीक है, विनियोल, ठीक है। ऐसा ही एक विनियोल यहाँ भी होता है, ऐसा ही एक विनियोल यहाँ भी होता है। ये भी क्या है, विनियोल है, विनियोल। और भी विनियोल्स होते हैं, और ये सारे के सारे विनियोल्स कहाँ पे जाकर के खुलते हैं, तो वेन में। कहाँ, वेन में। तो यहाँ पर आर्टरी थी, आर्टरी डिवाइड हो जाती है आर्टेरियोल्स में। यहाँ आर्टरी थी, आर्टरी डिवाइड हो गई आर्टेरियोल्स में। जो एक आर्टेरियोल है, जो एक आर्टेरियोल है वो डिवाइड हो जाता है किसमें, कैपिलरीज में। एक आर्टेरियोल डिवाइड हो जाता है किसमें, कैपिलरीज में। ये कैपिलरीज एक ऑर्गन में जो है ना घुस जाती हैं, फिर ये कैपिलरीज ऑर्गन के बाहर भी निकलती हैं।
अब जब ये कैपिलरीज ऑर्गन के बाहर निकल रही हैं तो ये कैपिलरीज किस में जाकर के मिलेंगी? तो एक विनियोल में। ये कैपिलरीज जब ऑर्गन से बाहर निकलेंगी तो किस में मिलेंगी जाकर के? जब ये कैपिलरीज ऑर्गन से बाहर निकलेंगी तो ये जाकर के मिलेंगी विनियोल से। ऐसे ही बहुत सारे विनियोल्स होते हैं और ये सारे के सारे विनियोल्स आगे जाकर के खुलते हैं किसमें? वेन में। तो ये आर्टरी और ये वेन। तो भाई वेन में भी तो ब्लड फ्लो हो ही रहा होगा ना, वेन में भी, अरे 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 अरे, वेन में भी तो ब्लड फ्लो हो ही रहा होगा। चलो बना देते हैं, ये लो, ये तो इंटरस्टिशियल स्पेसेस से जो है ना, मतलब इंटरसेलुलर स्पेसेस से मिक्स हो गया है कलर। चलो ये लो, अब खुश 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 खुश। चलो इन वेन्स में भी ब्लड तो फ्लो हो ही रहा होगा, कुछ ऐसे, ठीक। तो कैपिलरीज में भी ब्लड फ्लो हो गया, विनियोल्स में भी हो गया और वेन में भी हो गया। अब वापस आओ यहां पर, देखो होता क्या है कि जब कैपिलरीज यहां पर आती हैं, कहाँ? ऑर्गन के अंदर, तो ऑर्गन का जो टिश्यू है, टिश्यू में जो सेल्स हैं वो ऐसे रो रहे होते हैं। सेल्स का काम ही क्या है? रोना। सेल्स का काम ही क्या है? रोना। सेल्स जो हैं ऐसे रो रहे होते हैं। हमने जाकर के पूछा कि सेल्स काहे रो रहे हो? ये भी रो रहा है, सब रो रहे हैं, सब रो रहे हैं, है ना। तो जैसे ही कैपिलरीज ऑर्गन के अंदर गई, ऑर्गन के जो टिश्यूज़ हैं, टिश्यूज़ के जो सेल्स हैं वो क्या करते हैं, ऐसे रोने लग जाते हैं कि हाँ। पूछा क्यों रो रहे हो, तो उन्होंने बोला कि हमें ऑक्सीजन चाहिए है, हमें ग्लूकोज चाहिए है। क्या चाहिए है? ऑक्सीजन चाहिए है। क्या चाहिए? ग्लूकोज चाहिए है। तो हमने बोला कि तुम्हारे पास, मतलब आप बोल सकते हो कि ऑर्गन के अंदर ब्लड कैपिलरीज आई तो हैं, कैपिलरीज के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा है उस ब्लड में ऑक्सीजन भी है, ग्लूकोज भी है। तो एक काम करो ना, सेल्स, ऑर्गन के सेल्स, तुम जाकर के कैपिलरीज के ब्लड से बोलो कि तुम्हें ऑक्सीजन दे दें और ग्लूकोज दे दें। तो ये सेल्स बोलते हैं कि ठीक है हम ऐसे ही करेंगे। तो सेल्स ने जाकर के क्या करा, कैपिलरीज के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा है उससे रिक्वेस्ट करी कि ब्लड तुम्हारे पास ऑक्सीजन है, तुम्हारे पास ग्लूकोज है, प्लीज़ हमें दे दो। तो ब्लड बोलता है कि ठीक है।
ले लो। कैसे ले लो? अंदर आ जाओ। सेल्स तुम कैपिलरी के, मतलब हमारे मतलब कि कैपिलरी के अंदर आ जाओ। तो सेल्स बोलते हैं कि ना भाई ना, हम कैपिलरी के अंदर नहीं जा सकते, हम तो ऑर्गन के सेल्स हैं, तो हम तो ऑर्गन में ही रहेंगे, हम नहीं आ सकते कैपिलरी, तुम्हारे अंदर नहीं आ सकते। ये कौन बोल रहा है? सेल्स बोल रहे हैं कि सेल्स बोल रहे हैं कैपिलरी से कि कैपिलरी हम तुम्हारे अंदर नहीं आ सकते, तुम ही कुछ करो। तो कैपिलरी बोलती है कि चलो ठीक है, मैं ही कुछ करती हूँ। अब कैपिलरी में जो ब्लड फ्लो हो रहा होता है, उस ब्लड से या उस ब्लड का जो प्लाज्मा है, ब्लड के दो कंपोनेंट्स होते हैं, बताया था ना मैंने आपको अभी अभी। एक तो प्लाज्मा होता है जो कि फ्लूइड मैट्रिक्स है ब्लड का। पहला कंपोनेंट क्या है? प्लाज्मा, जो कि फ्लूइड मैट्रिक्स है ब्लड का। दूसरा कंपोनेंट क्या होता है? ब्लड सेल्स, ब्लड कॉर्पसल्स, जिन्हें हम फॉर्म्ड एलिमेंट्स भी बोलते हैं। तो सेल्स तो जा नहीं सकते हैं कैपिलरीज के अंदर। तो कैपिलरीज से होता क्या है? कैपिलरीज में जो ब्लड फ्लो हो रहा है, ब्लड में जो प्लाज्मा है, ब्लड में जो प्लाज्मा है, वो प्लाज्मा कहाँ बताऊं, चलो यहाँ बताती हूँ। वो प्लाज्मा कैपिलरीज के बाहर निकल आता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं अभी इस कैपिलरी की, अगर मैं बात करूं अभी ये वाली कैपिलरी की, इस वाली कैपिलरी की, तो इस वाली कैपिलरी में जो ब्लड है, ब्लड का जो प्लाज्मा है, वो प्लाज्मा, ब्लड का प्लाज्मा कैपिलरी के बाहर आ गया। ब्लड का प्लाज्मा कैपिलरी के बाहर आ गया, कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करके, कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करके जो प्लाज्मा है वो कैपिलरी से बाहर आ गया। बाहर कहाँ आ गया? तो ये जो सेल्स के बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस थी ना, वहां आ गया। इंटरसेलुलर स्पेसेस में ब्लड का प्लाज्मा आ गया है। ब्लड कहाँ बह रहा था? ब्लड कैपिलरीज में बह रहा था। यहाँ पे अभी हम बात कर रहे हैं इस वाली कैपिलरी की, तो इस वाली कैपिलरी में जो ब्लड फ्लो हो रहा था ना, ब्लड का प्लाज्मा कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करके कहाँ आ गया? इंटरसेलुलर स्पेसेस में आ गया। जैसे ही प्लाज्मा आया बाहर कैपिलरी के, कैपिलरी के अंदर जो ब्लड था, ब्लड में अलग अलग सेल्स होते हैं, WBCs, RBCs और प्लेटलेट्स, है ना। तो जैसे ही ब्लड से प्लाज्मा बाहर गया, उसको देखा देखी, उसको कॉपी करने के लिए ब्लड में जो WBCs हैं, ब्लड में जो WBCs हैं वो भी बाहर निकल आते हैं। ब्लड में जो WBCs हैं WBCs वो भी बाहर निकल आते हैं। आए बस समझ में? सारे नहीं, कुछ WBCs बाहर निकल आते हैं। अच्छा खासा कैपिलरी के अंदर ब्लड था, ब्लड में प्लाज्मा था, ब्लड में ब्लड सेल्स थे, प्लाज्मा प्रोटीन्स थे, लेकिन प्लाज्मा ने क्या करा, कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करके वो प्लाज्मा ब्लड से बाहर निकल आया, कैपिलरी से बाहर निकल आ गया, इंटरसेलुलर स्पेसेस में आ गया। जैसे ही प्लाज्मा बाहर आया, उसको देखा देखी ब्लड में जो WBCs थे, ब्लड में जो WBCs थे वो WBCs भी कैपिलरी की वॉल को क्रॉस कर लेते हैं और कहाँ जाते हैं, कहाँ आ जाते हैं, इंटरसेलुलर स्पेसेस में आ जाते हैं। सारे नहीं आते हैं, कुछ WBCs चले आते हैं मुंह उठा करके बाहर, ब्लड से बाहर निकल आते हैं, कैपिलरी की दीवार को क्रॉस कर लेते हैं और आ जाते हैं कहाँ, इंटरसेलुलर स्पेसेस में। तो यहाँ पर क्या क्या आ चुका है, यहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेसेस में प्लाज्मा आ चुका है, WBCs आ चुके हैं और प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन्स, ग्लोबुलिन, एल्ब्यूमिन और वो कौन सा फिब्रिनोजन, वो प्लाज्मा प्रोटीन्स भी बाहर निकल आते हैं। कैपिलरी की दीवार को क्रॉस करके कैपिलरी से बाहर आ जाते हैं, ब्लड से बाहर निकल आते हैं, कहाँ, इंटरसेलुलर स्पेसेस में। सारे के सारे नहीं, कुछ, है ना। तो सम यहाँ पर in plasma protein, some plasma proteins भी बाहर निकल आते हैं। और अब ये तीनों ही मिलके पता है क्या कहलाए जाते हैं, टिश्यू फ्लूइड। क्यों? क्योंकि टिश्यू के सेल्स के बीच में है ना, टिश्यू में जो सेल्स हैं, सेल्स के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं, उन इंटरसेलुलर स्पेसेस में है ना ये तीनों प्लाज्मा, कुछ WBCs और कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स। तो इसीलिए अब इन तीनों को मिला करके हम क्या बोलते हैं, टिश्यू फ्लूइड। ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है टिश्यू फ्लूइड। क्या बन जाता है ये, टिश्यू फ्लूइड। तो समझ में आया टिश्यू फ्लूइड कैसे बना, कि कैपिलरीज में ब्लड फ्लो हो रहा था, सबसे पहले ब्लड से प्लाज्मा अलग हुआ और कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करके इंटरसेलुलर स्पेसेस में आ गया। उसको देखा देखी ब्लड में जो कुछ WBCs हैं, ब्लड में जो कुछ WBCs हैं वो WBCs भी ब्लड से अलग होते हैं, कैपिलरी की वॉल को क्रॉस करते हैं और आ जाते हैं इंटरसेलुलर स्पेसेस में। सिमिलरली उन दोनों को देखा देखी ब्लड में जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स, ऐसा नहीं कि जितने भी प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं वो सारे के सारे बाहर आ जाएंगे ना, ब्लड में जो कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं वो भी ब्लड से अलग होंगे, कैपिलरी की दीवार को क्रॉस करेंगे और आ जाएंगे इंटरसेलुलर स्पेसेस में। और ये क्या बन जाता है अब इन तीनों के कॉम्बिनेशन से टिश्यू फ्लूइड बन जाता है। अब आप बोलोगे कि मैम ये टिश्यू फ्लूइड क्यों बन रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अभी समझ में आएगा। अब क्या होता है ना, जब टिश्यू फ्लूइड बन जाता है तो अब ब्लड बड़े ही चतुराई से, देखो कैपिलरी के अंदर जो ब्लड था उसमें ऑक्सीजन था, कैपिलरी के अंदर जो ब्लड था उसमें ऑक्सीजन थी, ग्लूकोज भी था। बाहर जो सेल्स हैं उनको चाहिए था, वो रो रहे थे। कैपिलरी ने बोला कि तुम अंदर आ जाओ हमारे, तो सेल ने बोला कि ना हम अंदर नहीं आ सकते, हम तो ऑर्गन के सेल हैं, हम तो ऑर्गन में ही रहेंगे। आई बात समझ में? तो कैपिलरी भी इतनी शाणी होती है ना, कैपिलरी अपने ब्लड को बाहर नहीं आने देती है, कैपिलरी अपने ब्लड को बाहर नहीं आने देती है। जैसे ही कैपिलरी देख लेती है कि अच्छा प्लाज्मा, कुछ WBCs, कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स ये बाहर आ गए हैं और इनने मिल करके एक टिश्यू फ्लूइड बना लिया है, अच्छा मौका है। क्या मौका है? इसी टिश्यू फ्लूइड में ऑक्सीजन और ग्लूकोज रिलीज कर दो। इसी टिश्यू फ्लूइड में ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज रिलीज कर दो। कहां से? कैपिलरी के अंदर ब्लड था ना, उस ब्लड में ऑक्सीजन थी, ग्लूकोज था। तो अब कैपिलरी के बाहर कौन आते हैं? ब्लड से, कैपिलरी के ब्लड से, है ना, कैपिलरी के ब्लड से अब बाहर कौन आते हैं? Glucose and oxygen. बाहर कहाँ आते हैं? इसी टिश्यू फ्लूइड में आते हैं। कैपिलरी का ब्लड खुद बाहर नहीं आया ना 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 ना। सबसे पहले तो टिश्यू फ्लूइड आप बोल सकते हो कि बाहर बन गया। जब टिश्यू फ्लूइड बन गया तब कैपिलरी के ब्लड ने क्या करा कि ऑक्सीजन और ग्लूकोज को कैपिलरी के बाहर निकाल दिया। कहाँ? टिश्यू फ्लूइड में। अब क्योंकि इस टिश्यू फ्लूइड के कांटेक्ट में, इस टिश्यू फ्लूइड के कांटेक्ट में सपोज मतलब सारे सेल्स रहते हैं, क्योंकि टिश्यू फ्लूइड है क्या? टिश्यू फ्लूइड तो इंटरसेलुलर स्पेसेस में है ना। अभी मैंने एक जगह बनाया है टिश्यू फ्लूइड, ऐसा ही टिश्यू फ्लूइड यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा। इंटरसेलुलर स्पेसेस में होता है टिश्यू फ्लूइड, भरा रहता है। और इसी टिश्यू फ्लूइड में क्या होता है, अब ऑक्सीजन और ग्लूकोज चले आते हैं इसी टिश्यू फ्लूइड में।
इसी टिश्यू फ्लूइड में ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज चले आते हैं कैपिलरी के ब्लड से बाहर। तो आस पड़ोस के सेल्स क्या करते हैं, टिश्यू फ्लूइड से ही ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज को ले लेते हैं। ठीक है, क्या करते हैं आसपास के सेल, टिश्यू फ्लूइड से ही ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज को ले लेते हैं। ना कैपिलरी के ब्लड को बाहर आना पड़ा, ना सेल्स को कैपिलरी के अंदर आना पड़ा। सबके लिए विन विन सिचुएशन हो गई। क्यों? क्योंकि कैपिलरी के ब्लड से प्लाज्मा, कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स एंड WBCs बाहर आ गए थे। कैपिलरी के ब्लड से ब्लड का प्लाज्मा, कुछ plasma proteins and WBCs blood से अलग हो गए थे, कैपिलरीज की दीवार को क्रॉस करके बाहर आ गए थे और क्या बन गए थे, टिश्यू फ्लूइड बन गए थे। इसी टिश्यू फ्लूइड में ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज चले आते हैं कैपिलरी के ब्लड से, और इसी ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज को जो कि टिश्यू फ्लूइड में आ चुके हैं, तो उस टिश्यू फ्लूइड में जो ऑक्सीजन एंड जो ग्लूकोज है, उस टिश्यू फ्लूइड में जो ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज है उसको जो है ना सेल्स क्या करते हैं, आस पड़ोस के ले लेते हैं कि हाँ टिश्यू फ्लूइड तुम्हारे पास ऑक्सीजन है, तुम्हारे पास ग्लूकोज है, लाओ हमको दो, ले लिया। बदले में क्या होता है, बदले में दे देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। बदले में दे देते हैं क्या, कौन सा कलर लूँ, चलो बदले में दे देते हैं क्या, कार्बन डाइऑक्साइड। ये दे दी क्या, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, फिर ये कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगी? सेल्स ने क्या करा, सेल्स ने आस पड़ोस में जो ऐसे टिश्यू फ्लूइड फैला हुआ है उसमें से ऑक्सीजन ले ली, ग्लूकोज ले लिया, और बदले में उसी टिश्यू फ्लूइड में क्या डाल दिया, कार्बन डाइऑक्साइड। उसी टिश्यू फ्लूइड में क्या डाल दिया, कार्बन डाइऑक्साइड। अब टिश्यू फ्लूइड में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कहाँ चला जाएगा? टिश्यू फ्लूइड में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कहाँ चली जाएगी? वो चली जाएगी इसी ब्लड में। कहाँ चली जाएगी? इसी ब्लड में, मतलब कैपिलरी के अंदर। टिश्यू फ्लूइड में जो कार्बन डाइऑक्साइड आई है ना, वो कार्बन डाइऑक्साइड कैपिलरी के ब्लड में घुस जाएगी। ठीक है, और फिर इसके बाद में ये जो ब्लड है ना, ये इन कैपिलरीज के थ्रू, देखो यहाँ से यहाँ पर तो आर्टरी थी ना, आर्टरी क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के आती है। आर्टरी क्या करती है, हमने पढ़ा है ना, आर्टरी जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के आती है। तो देखो आ तो रही थी आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के, लेकिन ऑर्गन के लेवल पर क्या हुआ, ऑर्गन के लेवल पर ऑर्गन के सेल्स ने ब्लड में जो ऑक्सीजन थी, जो ग्लूकोज था वो ले लिया और बदले में ब्लड को क्या दे दिया, बदले में ब्लड को दे दिया कार्बन डाइऑक्साइड। तो अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड है, भाई ऑक्सीजन तो खत्म हो गई ब्लड में, है ना, ना के बराबर है, लेकिन क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये अब इन कैपिलरीज में फ्लो होगा, फिर वेन्यूल्स में जाएगा और वेन्यूल से कहाँ जाएगा, वेन में आ जाएगा। आई बात समझ में? इतना समझ में आया? अब चलो, अब देखो, ऐसा तो है नहीं कि बस एक बार ब्लड आया, एक बार गया और हो गया, नहीं। ये जो सेल्स हैं इनकी तो डिमांड ख़त्म होती ही नहीं है, इनको तो लगातार ऑक्सीजन चाहिए, लगातार ग्लूकोज चाहिए, तो लगातार जो है ना आर्टरी से ब्लड आता जाएगा, वेन्स से जो है वो ब्लड जाता रहेगा। रास्ते में ऑर्गन के लेवल पर क्या हो रहा होगा, टिश्यू फ्लूइड इंटरसेलुलर स्पेसेस में, ऑर्गन के अंदर टिश्यू में इंटरसेलुलर स्पेसेस में टिश्यू फ्लूइड भरता जाएगा, टिश्यू फ्लूइड जो है भरता जाएगा, ब्लड आता जाएगा निकलता जाएगा, आता जाएगा निकलता जाएगा, और बीच में यहाँ पर क्या हो रहा होगा, टिश्यू फ्लूइड इंटरसेलुलर स्पेसेस में बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। बेसिकली ये जो टिश्यू फ्लूइड है इनने किया क्या, टिश्यू फ्लूइड एज सच कोई ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व नहीं होते हैं। <coughs> जो टिश्यू फ्लूइड है वो एज सच कोई ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, लेकिन इनके थ्रू ट्रांसपोर्ट हुआ तो टिश्यू फ्लूइड में ही ऑक्सीजन आई थी, टिश्यू फ्लूइड में ही ग्लूकोज आया था, फिर वहाँ से वो दोनों कहाँ गए, सेल्स में गए, सेल्स से कार्बन डाइऑक्साइड भी कहाँ आई थी, टिश्यू फ्लूइड में ही आई थी, और फ्लूइड से फिर जो है ना वो कहाँ गई थी, दोबारा से कैपिलरीज के ब्लड में गई थी। तो एज सच ये ट्रांसपोर्टेशन में अपनी मर्जी से इन्वॉल्व नहीं होता है टिश्यू फ्लूइड, लेकिन इनके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है। अब यहाँ से ब्लड आता जा रहा है, यहाँ से जाता जा रहा है, तो क्या हो रहा है, ऑर्गन के अंदर टिश्यू में जो सेल्स हैं, सेल्स के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं, सेल्स के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं वहाँ पर टिश्यू फ्लूइड भरता जा रहा है, भरता जा रहा है। ऐसे तो पूरे ऑर्गन में टिश्यू फ्लूइड भरता जाएगा और ऑर्गन जो है वो बर्बाद हो जाएगा। इसलिए ऐसा ना हो, इसलिए ऐसा ना हो, यहाँ पर होती हैं कुछ कैपिलरीज, यहाँ पर होती हैं कुछ कैपिलरीज, और वो बनाने के लिए मैं इसको ज़रा मिटाती हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर होती हैं क्या, कुछ कैपिलरीज, देखो कुछ इस तरीके से, ये है कैपिलरीज, दिख रही हैं ये वाली, ये है कैपिलरीज।
ये कैपिलरीज पता है ये ना बड़ी अनोखी सी होती हैं। कैसे? देखो ये ब्लाइंड कैपिलरीज है। ब्लाइंड मतलब क्या, ये मत सोचने कि इनके पास आंखें नहीं है इसलिए ब्लाइंड कैपिलरीज है ना। ब्लाइंड कैपिलरीज का मतलब ये है कि ये कैपिलरीज ना एक एंड से क्लोज होती हैं, ये कैपिलरीज एक एंड से क्लोज होती हैं, यहाँ से खुली रहेंगी लेकिन देखो यहाँ से बंद है। अगर आप इन कैपिलरीज को देखोगे तो ये देखो ये कंटिन्यूएशन में थी, ये कैपिलरीज देखो यहाँ पर ये कंटिन्यूएशन में थी, लेकिन इन कैपिलरीज को देखो, इनके आगे मैं और कुछ नहीं बनाऊंगी, ये यहाँ पर कैपिलरीज क्या हुई हैं, आकर के बंद हो गई हैं। एक एंड से खुली रहेंगी, दूसरे एंड से क्या होती है, बंद रहती हैं, इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं, ब्लाइंड कैपिलरीज। क्या बोलते हैं, ब्लाइंड कैपिलरीज, ठीक है ना। और अब क्या होगा, इन्हीं कैपिलरीज में टिश्यू फ्लूइड आ जाएगा। इन्हीं कैपिलरीज में जो मैंने आपको क्या बताया, यहां से आर्टरी से ब्लड आता जा रहा है, कैपिलरीज में आता जा रहा है, फिर वेन्स से जो है वो निकलता जा रहा है, लेकिन रास्ते में ऑर्गन के लेवल पर क्या होता है, टिश्यू फ्लूइड इंटरसेलुलर स्पेसेस में भरता जाता है। ऐसा ना हो कि ऑर्गन ही फट जाए टिश्यू फ्लूइड के कारण, इसलिए जो एक्सेस टिश्यू फ्लूइड है उसको कलेक्ट करने के लिए ये कैपिलरीज आती हैं जो कि होती हैं ब्लाइंड कैपिलरीज। इन्हीं ब्लाइंड कैपिलरीज में जो एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड है, इन्हीं ब्लाइंड कैपिलरीज में जो एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड है वो आ जाता है, ठीक है ना। तो इन ब्लड कैपिलरीज में, इन ब्लाइंड कैपिलरीज में, ब्लड कैपिलरीज नहीं बोलेंगे इनको, अभी हम ब्लाइंड कैपिलरीज बोलेंगे। तो इन ब्लाइंड कैपिलरीज में हुआ क्या, एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड जो है आ गया, और जब टिश्यू फ्लूइड कैपिलरीज में आ जाता है तो अब उस टिश्यू फ्लूइड को टिश्यू फ्लूइड नहीं बोलते हैं, अब उसको हम बोलते हैं लिम्फ। क्या बोलते हैं, लिम्फ। क्या बोलते हैं, लिम्फ। जब कैपिलरीज में, ब्लाइंड कैपिलरीज के अंदर टिश्यू फ्लूइड आ जाता है तो अब कैपिलरीज के अंदर उस टिश्यू फ्लूइड को टिश्यू फ्लूइड नहीं, अब उसको लिम्फ बोला जाता है। जैसे कि घर के अंदर कौन है, छगन छगन छगन। घर के बाहर निकले तो आयुष्मान राय सिंघानिया, वही वाली बात है। आई बात समझ में? कि जब तक इंटरसेलुलर स्पेसेस में था तब तक टिश्यू फ्लूइड, जैसे ही ये tissue fluid in blind capillaries में आया, अब ये क्या कहलाएगा, लिम्फ कहलाएगा। और क्योंकि लिम्फ इन कैपिलरीज में बह रहा है, इसीलिए इन कैपिलरीज को अब हम क्या बोलते हैं, लिम्फ कैपिलरीज। ये क्या होती हैं, these are lymph capillaries. क्या होती हैं ये, लिम्फ कैपिलरीज होती हैं।
ठीक। अब ये जो लिम्फ कैपिलरीज हैं ये आगे जाकर के खुलती हैं कहाँ? लिम्फ वेसल में, है ना। लिम्फ वेसल में बहुत सारी लिम्फ वेसल्स होती हैं। अभी तो यहाँ पर मैंने एक ही बनाई है। ये सारी की सारी लिम्फ वेसल्स, हमारे बॉडी में बहुत सारी लिम्फ वेसल्स होती हैं भाई। लिम्फ कैपिलरीज में क्या हुआ, लिम्फ आ गया। अब जो कैपिलरीज हैं वो खुलती हैं लिम्फ वेसल में। यहाँ पर मैंने एक ही लिम्फ वेसल बनाई है, ऐसी बहुत सारी लिम्फ वेसल होती हैं, है ना। ऐसी बहुत सारी लिम्फ वेसल्स होती हैं, बहुत सारी ऐसी लिम्फ वेसल्स होती हैं। ये सारी की सारी लिम्फ वेसल्स मिलके बना लेती हैं दो लिम्फेटिक डक्ट्स। सारी की सारी लिम्फ वेसल्स मिल करके बना लेती हैं दो लिम्फेटिक डक्ट। क्या बना लेती हैं? दो लिम्फेटिक डक्ट। इसको ज़रा मैं थोड़ा ऊपर लिखती हूँ, लिम्फ कैपिलरीज, ठीक है। जितनी भी लिम्फ वेसल्स हैं वो सारी की सारी मिलकर के क्या बनाती हैं? दो मेजर लिम्फेटिक डक्ट्स। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर दो लिम्फेटिक डक्ट्स बन चुकी हैं, ठीक है ना। यहाँ पर दो लिम्फेटिक डक्ट्स बन चुकी हैं और ये दोनों ही मेजर लिम्फेटिक डक्ट्स यहाँ पर आती हैं। और पता है क्या होता है, अल्टीमेटली ये दोनों ही लिम्फेटिक डक्ट्स खुल जाती हैं किसमें जाकर के? वेन में ही। किसमें? वेन में ही। तो ये लिम्फ कैपिलरीज हुई जो कि खुलती हैं लिम्फ वेसल्स में। बहुत सारी लिम्फ वेसल्स होती हैं जो कि मिल करके बना लेती हैं दो मेजर लिम्फेटिक डक्ट, और दोनों ही मेजर लिम्फेटिक डक्ट्स आगे जाकर के अल्टीमेटली खुल जाती हैं किसमें? वेन्स में ही। जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है, जो आप बोल सकते हो कि जो ये जो लिम्फ कैपिलरीज हैं, लिम्फ वेसल्स हैं, लिम्फेटिक डक्ट्स हैं, इन सब में क्या होता है? इन सब में लिम्फ बह रहा होता है, है ना। इन सब में देखो ना, ऑब्वियस सी बात है ये, ठीक है। तो ये लिम्फ कैपिलरीज में लिम्फ फ्लो होता है। फिर जो लिम्फ वेसल हैं, इनमें भी जो है ना लिम्फ फ्लो होता है। जो लिम्फेटिक डक्ट्स हैं इनमें भी क्या होता है, लिम्फेटिक डक्ट्स में भी लिम्फ फ्लो होता है। अल्टीमेटली ये जो लिम्फ है ये ब्लड में ही जाकर के मिल जाता है। क्यों? क्योंकि दोनों ही मेजर लिम्फेटिक डक्ट्स, क्योंकि दोनों ही मेजर लिम्फेटिक डक्ट्स when में ही जाकर के खुल जाती है।
तो लिम्फेटिक डक्ट्स में जो लिम्फ होता है वो भी जाकर के वेन के ब्लड में मिक्स हो जाएगा। तो आप ये देख सकते हो कि जो लिम्फ था वो बना भी ब्लड से था और जाकर के मिक्स भी किस में हो गया, ब्लड में ही हो गया। अरे ब्लड का ही तो प्लाज्मा, WBCs, कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स है ना, ब्लड का ही plasma, WBCs and plasma proteins, ये कैपिलरी से बाहर आ गए थे ना, ब्लड से लड़ झगड़ करके कि ब्लड हमें तुम्हारे साथ नहीं रहना है, कैपिलरीज के बाहर निकल करके आ गए थे और क्या बन गए थे, इंटरसेलुलर स्पेसेस में आकर के टिश्यू फ्लूइड, जिसके थ्रू क्या होता था, ट्रांसपोर्टेशन होता था कैपिलरीज के ब्लड और सेल्स के बीच में। टिश्यू फ्लूइड के थ्रू क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता था कैपिलरीज के ब्लड और ऑर्गन्स के सेल्स के बीच में। जब इंटरसेलुलर स्पेसेस में ऑर्गन के अंदर कुछ ज़्यादा ही टिश्यू फ्लूइड बनता गया तो जो है ये कैपिलरीज आई, ब्लाइंड कैपिलरीज, इनमें जो एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड था इन कैपिलरीज में, बेटा जी इन कैपिलरीज में, ब्लाइंड कैपिलरीज में, इंटरसेलुलर स्पेसेस में जो एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड था वो आ गया, और जैसे ही टिश्यू फ्लूइड इन कैपिलरीज में आया, अब उसको हम क्या बोलते हैं, लिम्फ बोलते हैं। ये कैपिलरीज जाके खुलती है कहाँ, लिम्फ वेसल में। बहुत सारे लिम्फ वेसल्स होती हैं, सारी की सारी लिम्फ वेसल्स दो लिम्फेटिक डक्ट्स बना लेती हैं और दोनों ही डक्ट्स आगे जाकर के खुलती है कहाँ, अल्टीमेटली when में। तो इन लिम्फ कैपिलरीज में, लिम्फ वेसल्स में, लिम्फेटिक डक्ट्स में जो भी लिम्फ बह रहा था वो अल्टीमेटली when के ब्लड में जाकर के ही मिक्स हो जाता है। तो ब्लड से ही लिम्फ बनता है और लिम्फ जो है अल्टीमेटली ब्लड में ही जाकर के मिक्स हो जाता है। अब ये जो वेन है, ये जो वेन है ये कहाँ जाएगी? अब ये जो वेन है, ये वेन जाती है कहाँ? या तो सुपीरियर वेना कावा में मिल जाएगी या इंफीरियर वेना कावा में मिल जाएगी। सपोज ये कहाँ जाकर के मिली है? सुपीरियर वेना केवा में, वेना केवा में, अरे वेना, इसको यहाँ लिखते हैं वेना केवा में, ठीक है ना। सुपीरियर वेना केवा में जाकर के ये वेन खुल गई है। सुपीरियर वेना केवा कहाँ जाएगी? सुपीरियर वेना केवा कहाँ जाएगी? हार्ट में जाएगी।
अरे सुपीरियर वेना केवा कहाँ जाती है? ये वेन जाकर के कहाँ खुली? सुपीरियर वेना केवा में। ये सुपीरियर वेना केवा कहाँ जाकर के खुलती है? हार्ट में। कहाँ? राइट एट्रियम में। और फिर हार्ट से क्या निकलता है? हार्ट से निकलता है एओर्टा। क्या निकलता है? एओर्टा। ये क्या निकला? एओर्टा। और एओर्टा से क्या आ गई? ये वाली आर्टरी आ गई। एओर्टा से क्या हुआ? ये वाली आर्टरी आ गई। आई बात समझ में? तो कुछ इस तरीके का सर्कुलेशन चलता रहता है। कृपा करके इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसलिए मैंने आपको बताया था कि डायग्राम्स के ही थ्रू मैं आपको पूरा का पूरा लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ा दूंगी कि लिम्फेटिक सिस्टम में क्या क्या होता है। लिम्फेटिक सिस्टम में लिम्फ होता है, बता दिया मैंने। लिम्फ वेसल्स होती हैं, बता दिया मैंने। लिम्फेटिक डक्ट्स होते हैं, वो बता दिया मैंने आपको। हाँ, लिम्फेटिक नोड्स भी होते हैं। इनका क्या मतलब होता है? देखो, ये जो लिम्फ वेसल्स होती है ना, इनमें बीच बीच में चेक पॉइंट्स होते हैं, है ना। यहाँ देख लो, यहाँ पे तो बहुत ही खिचड़ी पच गई है, मतलब पक गई है। <laughs> चलो, ये जो सपोज ये हमने ग्रीन कलर लिया था ना, ग्रीन ही लेते हैं। चलो, अरे जैसे ये एक लिम्फ वेसल है, है ना। तो लिम्फ वेसल में बीच बीच में ऐसे चेक पॉइंट्स होते हैं और इन चेक पॉइंट्स को ही हम क्या बोलते हैं? लिम्फेटिक नोड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Lymphatic nodes. इनमें होता क्या है बेसिकली, यहाँ पर ना लिम्फोसाइट्स होते हैं। क्या होते हैं? लिम्फोसाइट्स होते हैं एंड मैक्रोफेजेस होते हैं। इनका काम क्या है? जो मैंने बोला ना चेक पॉइंट्स, कुछ सोच समझ के बोला है। ये ना बेसिकली लिम्फ को चेक करते रहते हैं, लिम्फ को चेक करते रहते हैं कि भाई जो लिम्फ बह रहा है उसमें कोई जो है ना पैथोजन तो नहीं है, कोई डिसीज कॉज करने वाला जर्म तो नहीं है, है ना। तो ये लिम्फ वेसल है। लिम्फ वेसल में हमको पता है क्या होता है। लिम्फ वेसल में जो है ना लिम्फ बह रहा होता है, कुछ इस तरीके से लिम्फ वेसल में ऐसे लिम्फ बह रहा होता है। तो लिम्फ में कोई पैथोजन तो नहीं है, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, उसको चेक करने के लिए ये चेक पॉइंट्स होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं? Lymphatic nodes. इनके अंदर लिम्फोसाइट्स होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं। तो अगर मतलब ये समझ लो कि जो लिम्फ वेसल में लिम्फ फ्लो हो रहा है वो फ्लो तो होगा, लेकिन इन चेक पॉइंट्स के थ्रू होकर के निकलेगा। लिम्फ वेसल में लिम्फ तो फ्लो हो रहा है, लेकिन इन चेक पॉइंट्स जिनको हम बोलते हैं लिम्फेटिक नोड्स, इनके थ्रू जो है ना फ्लो करता है। कि जैसे कि मैं कौन हूँ? एक लिम्फेटिक नोड हूँ। मैं कौन हूँ? एक लिम्फेटिक नोड हूँ, है ना। तो यहाँ से लिम्फ आ रहा है, मैं लिम्फेटिक नोड हूँ, यहाँ से लिम्फ आ रहा है, तो लिम्फ कहाँ जाएगा? पहले मेरे अंदर जाएगा, लिम्फेटिक नोड में जाएगा।
और अगर मुझे दिख गया कि अरे ये जो लिम्फ आया है मेरे अंदर लिम्फेटिक नोड में, इसमें कुछ गड़बड़ है, इसमें तो पैथोजन है, तो क्या होता है, लिम्फ नोड के अंदर जो लिम्फोसाइट्स होते हैं, जो मैक्रो आप बोल सकते हो जो मैक्रोफेजेस होते हैं, लिम्फ नोड के अंदर जो मैक्रोफेजेस होते हैं, जो लिम्फोसाइट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो उस पैथोजन को वहीं मार देते हैं कि ले आया बड़ा डिसीज कॉज करने वाला, इन्फेक्शन कॉज करने वाला। और फिर क्या होता है, साफ सुथरा लिम्फ आगे चला जाता है। तो ये बेसिकली चेक पॉइंट्स होते हैं, ये मतलब आप बोल सकते हो कि ज़रूरी होते हैं। ऐसा होता है ना फिल्मों में कि एक जो है क्या बोलते हैं, एक वो विलन है जो है ना मर्डर करके भागा है या हीरो को पीट के भागा है, तो क्या होता है, हीरो के जो माँ बाप होते हैं वो पुलिस को फ़ोन कर देते हैं। तो पुलिस क्या करती है, नाकेबंदी करना शुरू कर देती है कि रोड है तो यहाँ पे जो है ना बीच बीच में चेक पॉइंट बना लेती है कि अगर विलन आएगा, भाई जो विलन है वो रोड से ही तो आएगा ना, उड़ के तो जाएगा नहीं, तो जैसे ही रोड पर विलन आएगा अपनी गाड़ी से उसको पकड़ लेंगे। ऐसे ही होता है यहाँ पर भी कि लिम्फ वेसल में लिम्फ फ्लो हो रहा होता है, बीच बीच में होते हैं चेक पॉइंट्स जिनको हम बोलते हैं लिम्फेटिक नोड्स, इसमें लिम्फोसाइट्स और मैक्रोफेजेस भरे होते हैं। लिम्फ जो है इन्हीं लिम्फेटिक नोड्स के थ्रू जो है पास होगा, और अगर उसमें कुछ गड़बड़ होगी तो मैक्रोफेजेस और लिम्फोसाइट्स क्या करेंगे, उसको उठा करके, मतलब अगर सपोज कोई पैथोजन होगा ना तो उसको वहीं पे पीट पाट के धर देंगे, और फिर लिम्फ जो है वो अच्छा हो जाएगा और अच्छा वाला लिम्फ आगे फ्लो होता जाएगा। ठीक है, तो इसलिए जो lymphatic system है ना वो हमारे बॉडी में इम्यूनिटी के लिए भी काम करता है। ठीक है, चलो उम्मीद करती हूँ ये आप सबको समझ में आया होगा। तो बस lymphatic system इतना ही था, पूरा पढ़ा दिया मैंने आपको। ठीक है, चलो वापस आते हैं अपनी स्लाइड्स के ऊपर और फटाफट से एक बार रीड कर लेते हैं, बाकी तो हो ही गया है। Lymphatic system is the second important circulatory system. It consists of the following: lymph, lymph capillaries, lymphatic vessels, lymphatic ducts and lymph nodes. चलो ये वही है जो मैंने आपको ड्रॉ करके बताया है। ठीक है, lymph is a colourless fluid connective tissue. Lymph भी, अब देखो मैंने आपको क्या बताया था कि प्लाज्मा का कलर कैसा होता है, पेल येलो स्ट्रॉ कलर का होता है, लेकिन हमारा जो ब्लड है वो एकदम रेड कलर का होता है। क्यों? क्योंकि ब्लड में आरबीसीज होते हैं बहुत ज़्यादा, और आरबीसीज में क्या होता है, हीमोग्लोबिन, जिसके कारण जो हमारा ब्लड है वो लाल दिखता है। लेकिन अगर आप ब्लड के प्लाज्मा को अलग कर दो, ब्लड के प्लाज्मा को अगर आप अलग कर दो, है ना, तो वो जो है आपको क्या बोलेंगे, पेल येलो ऐसे ही दिखाई देगा। तो लिम्फ जो है वो बेसिकली क्या है, एक कलरलेस फ्लूइड है, fluid connective tissue. Lymph flows in one direction only, that is from tissues to heart. Lymph जो है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, कहाँ से कहाँ, टिश्यूज से हार्ट तक। आप खुद ही देख सकते हो ना, ये जो हमने डायग्राम बनाया था, लिम्फ कैपिलरीज में लिम्फ आ गया था, अरे लिम्फ कैपिलरीज में लिम्फ आ गया था, फिर वहाँ से लिम्फ वेसल में गया, फिर लिम्फेटिक डक्ट्स में गया, फिर डक्ट से कहाँ गया, अल्टीमेटली when में आकर के खुल गया, है ना। तो वेन का जो ब्लड है उसी में लिम्फ आकर के मिक्स हो जाता है। वेन कहाँ जाती है, वेना केवा में, वेना केवा से वेना केवा कहाँ जाके खुलती है, हार्ट में। तो यहाँ पर लिम्फ का जो फ्लो का डायरेक्शन है वो तो एक ही है, क्या, टिश्यूज से लेकर के हार्ट तक। ऐसा तो नहीं है कि आर्टरीज भी जो है ना लिम्फ को लेकर के आ रही, नहीं। तो लिम्फ के फ्लो का एक ही डायरेक्शन होता है, टिश्यू से लेकर के हार्ट तक। आई बात समझ में? चलो, capillaries have very fine pores through which blood plasma filters out. Capillaries में कुछ कुछ आप बोल सकते हो कि बहुत ही फाइन पोर्स होते हैं जिनके थ्रू जो ब्लड प्लाज्मा है वो बाहर निकल आता है and starts flowing in the intercellular spaces. This fluid is called extracellular fluid. A part of this fluid enters into lymph capillaries. The fluid inside the capillaries, the fluid inside the lymph capillaries is called lymph. Capillaries के अंदर जैसे ही lymph आता है तो उसको हम कैपिलरीज के अंदर जैसे ही वो फ्लूइड आता है, अब उस फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं, लिम्फ बोलते हैं। Lymph is clear transparent fluid which contains blood plasma, WBC and some proteins. तो ये लिम्फ का कॉम्पोजिशन है, देख लो कि लिम्फ क्या है, कैपिलरी एक क्लियर ट्रांसपेरेंट फ्लूइड है जिसमें कि ब्लड प्लाज्मा होता है, सेल्स होते हैं, WBCs होते हैं और कुछ प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, कुछ, सारे के सारे नहीं। Lymph enters into lymph capillaries which, एक काम करो ना, इसको आप, this fluid is called extracellular fluid और यहाँ पे लिख लो आप क्या, टिश्यू फ्लूइड, टिश्यू फ्लूइड भी लिख लो यहाँ पे। Okay, a part of this fluid now enters into lymph capillaries. मैंने आपको क्या समझाया था कि टिश्यू फ्लूइड है तो इंपॉर्टेंट ना, क्योंकि उसी टिश्यू फ्लूइड के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन होता है ब्लड और सेल्स के बीच में, कैपिलरीज के ब्लड और ऑर्गन के सेल्स के बीच में। तो वो ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा जो टिश्यू फ्लूइड है उसको हम बाहर निकाल देंगे, लिम्फ कैपिलरीज में पटक देंगे ना, जो एक्स्ट्रा टिश्यू फ्लूइड होता है, है ना, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है a part of this fluid, a part of this tissue fluid enter करता है कहाँ, लिम्फ कैपिलरीज में, और फिर वो क्या कहलाता है, लिम्फ कहलाता है। एग्जाम्पल कॉम्पोजिशन क्या है, क्लियर ट्रांसपेरेंट फ्लूइड है जो कि कंटेन करता है blood plasma, WBCs and some plasma proteins. Lymph enters into lymph capillaries which join together to form large lymphatic vessels.
The lymphatic vessels open into two lymphatic ducts which finally drains lymph into large veins. The lymph nodes occur at intervals in the length of the lymphatic vessels. Lymphatic vessels जो होती है ना, वो तो लंबी लंबी होती हैं, तो बीच बीच में इंटरवल्स पर जो है लिम्फेटिक नोड्स होते हैं। They contain lymphocytes and macrophages. The lymph filters through lymphatic nodes. एक तरह से आप बोल सकते हो कि जो लिम्फ है ना, उसकी फिल्टरिंग हो जाती है जब वो लिम्फ नोड से पास होता है। लिम्फ की फिल्टरिंग हो जाती है, लिम्फ का फिल्ट्रेशन हो जाता है जब वो लिम्फ नोड्स से पास होता है। The macrophages remove microorganisms, cellular debris and foreign particles. कि लिम्फ में जो भी उटपटांग चीज़ है, फॉरेन पार्टिकल्स हैं, डेब्रिस है, है ना, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, मैक्रोफेजेस और लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, उनको मार करके भगा देते हैं, भाग यहाँ से। Lymph carries digested and absorbed fat from intestine and drains excess fluid from extracellular space back into the blood. ठीक है, तो कुछ इस तरीके से lymphatic system भी आपका होता है कंप्लीट। मतलब कि ह्यूमन बीइंग्स में जो ट्रांसपोर्टेशन है वो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। हमने जो है हार्ट अच्छे से पढ़ लिया है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम हमने पढ़ लिया, हमने आज लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ लिया है, हमने blood clotting पढ़ ली है, सब कुछ हमारा कंप्लीट है। अब हम बात करेंगे कि प्लांट्स में, अगले सेशन में हम बात करेंगे कि प्लांट्स में कैसे ट्रांसपोर्टेशन की प्रोसेस होती है। तब तक आपने क्या करना है, आपने विजिट करना है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnetbrains.com। कैसे विजिट करोगे? गूगल पे टाइप करना है magnetbrains.com। जैसे टाइप करके सर्च करोगे आपके सामने हमारी ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट को जैसे विजिट करोगे तो आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पर लिखा रहेगा India's number 100% free online education platform, जहाँ पर आपको एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का ऑप्शन मिलेगा। यहीं पर आपको cbse English medium के ऑप्शन पे जाना है, है ना। तो यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर के क्लास 12th आपको सब कुछ दिखाई देगा, है ना, सारी क्लासेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। आपको जाना है क्लास 10th पर। जैसे ही क्लास 10th पर जाकर के क्लिक करोगे आपको आपके सामने यहाँ पर क्लास 10th के सारे सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना। बायोलॉजी में आपको मेरा, मेरा मुंह दिखेगा, <laughs> ठीक है। तो क्लास 10th biology पर जाना, ऐसे जाना, इस पर क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे तो ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा चैप्टर 1 life processes. जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो इस चैप्टर का जो पहला लेक्चर था इंट्रोडक्शन वाला, वो खुल करके आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, magnet brains की ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हो और क्लास 10th biology के सारे लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हो। So do visit our official website, that is magnetbrains.com. Till then, keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.